हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? जैसा कि आप जानते ही हैं, मेरा नाम है Sanjeev Kumar Jindal. मैं पिछले 26 सालों से एक एचआर रिक्रूटमेंट प्रोफेशनल हूं और इतने सालों के एक्सपीरियंस के दम से ही मैं आपके लिए फुल टाइम जॉब और part time job से रिलेटेड वीडियोस बनाकर रेगुलरली लेकर आता हूं। कुछ दिन पहले मुझे एक कमेंट आया श्री मणिकांत दुबे जी का, ये उत्तर प्रदेश में रहते हैं। उन्होंने लिखा है, सर मुझे अंग्रेजी भाषा का बिल्कुल भी ज्ञान नहीं है, लेकिन मैंने ये सुना है कि अगर अंग्रेजी भाषा में वीडियोस बनाकर YouTube पर डाले जाएं तो अमेरिका और यूरोप में भी उनको देखा जाता है और अंग्रेजी भाषा में बनाए गए YouTube वीडियोस हिंदी भाषा में बनाए गए YouTube वीडियोस के मुकाबले 5 से 10 गुना ज्यादा कमाई करके देते हैं यूट्यूबर्स को। क्या ये सच है? उन्होंने आगे लिखा है, सर कोई ऐसा आसान सा तरीका बताइए कि मैं भी बिना अंग्रेजी के ज्ञान के अंग्रेजी भाषा में ही YouTube वीडियोस बनाकर पैसा कमा सकूं। मणिकांत दुबे जी, आपका कमेंट बड़ा ही यूनिक है और आपके जज्बातों की मैं कद्र करता हूं और मैं ये मानता हूं कि पैसा कमाने के लिए किसी भी हद तक जरूर जाना चाहिए। आपने बिल्कुल ठीक सुना है, अंग्रेजी भाषा के YouTube वीडियोस पर हिंदी भाषा के YouTube वीडियोस के मुकाबले कम से कम 5 से 10 गुना ज्यादा कमाई होती है। इसका प्रमुख कारण यह है कि अंग्रेजी भाषा में बने हुए YouTube के वीडियोस ज्यादातर अमेरिका और यूरोप में देखे जाते हैं और अंग्रेजी दुनिया की सबसे जानी मानी एक इंटरनेशनल भाषा भी है और दुनिया के हर मुल्क में अंग्रेजी भाषा बोली जाती है और अंग्रेजी भाषा बोलने वाले लोग ज्यादा समृद्ध होते हैं, ज्यादा पैसा भी कमाते हैं। तो अगर आपका वीडियो अंग्रेजी भाषा में है तो वो भारत में तो देखा जाएगा ही, इसके अलावा सारी दुनिया में हर देश में देखा जाएगा जिसमें अमेरिका और यूरोप भी शामिल हैं। इसी कारण से सारी दुनिया की बड़ी-बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियां अंग्रेजी में बने हुए YouTube वीडियोस के ऊपर अपने विज्ञापन इश्तिहार या एडवर्टीजमेंट ज्यादा डालते हैं और कई गुना ज्यादा पैसा भी देते हैं। जब YouTube के ऊपर एक अंग्रेजी भाषा में बने हुए वीडियो के ऊपर कोई विज्ञापन डलता है तो वो पूरी दुनिया में देखा जाता है दोस्तों, और विज्ञापन देने वाली कंपनियां YouTube को एक अच्छी खासी मोटी रकम देती हैं और उसका एक बड़ा हिस्सा वो उस यूट्यूबर को देती हैं जिसने वो वीडियो बनाकर YouTube पर डाला है, और यही एक यूट्यूबर की कमाई भी होती है।
आप चिंता मत कीजिए, मुझे ये बहुत अच्छी तरह से पता है कि आप में से ज्यादातर लोग अंग्रेजी भाषा में वीडियो बनाकर YouTube पर नहीं डाल सकते हैं। इसीलिए आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा रिसर्च कर कर एक बहुत ही आसान लेकिन बहुत ही अनोखा तरीका ढूंढकर लेकर आया हूं, जिसका इस्तेमाल कर कर आप बहुत बढ़िया जानकारियों से लबालब भरे हुए वीडियोस बना पाएंगे, YouTube पर डाल पाएंगे और ये सब वीडियोस होंगे अंग्रेजी भाषा में बोलते हुए वीडियोस। आपके दिमाग में दो सवाल डेफिनेटली इस वक्त आ रहे होंगे, मैं समझ सकता हूं। पहला सवाल तो यह आ रहा होगा कि आपको तो अंग्रेजी आती ही नहीं, और अगर आती भी है तो इतनी अच्छी नहीं आती कि आप एक स्टैंडर्ड का अंग्रेजी वीडियो बनाकर YouTube पर डाल सकें। और दूसरा सवाल आपके दिमाग में यह आ रहा होगा कि इन वीडियोस में डालने के लिए कंटेंट या सामग्री या जानकारियां कहां से मिलेंगी, कौन देगा? तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको 100% फ्री पांच ऐसी वेबसाइटों के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं। इन वेबसाइटों के ऊपर अंग्रेजी भाषा में लिखे हुए बहुत ही बढ़िया आर्टिकल्स मिलते हैं। ये सभी आर्टिकल्स 100% कॉपीराइट फ्री हैं, यानी कि आप इन्हें कॉपी कर सकते हैं बिना किसी डर के। इन पांचों वेबसाइट्स के ऊपर हर टॉपिक के, हर कैटेगरी के बहुत बढ़िया लाजवाब आर्टिकल्स मिलते हैं। और टॉपिक्स कैसे, जैसे कि एफिलिएट मार्केटिंग कैसे करें, इस पर्टिकुलर टॉपिक से ही रिलेटेड दर्जनों आर्टिकल्स मिल जाएंगे। इसके अलावा हेल्थ से रिलेटेड दर्जनों आर्टिकल्स मिल जाएंगे, कुकिंग से रिलेटेड दर्जनों आर्टिकल्स मिल जाएंगे। इसके अलावा भी वो हर टॉपिक और कैटेगरी जो आपके दिमाग में आ सकती है, इन पांचों वेबसाइट्स के ऊपर उनसे रिलेटेड आर्टिकल्स मिलते हैं और 100% कॉपीराइट फ्री हैं। इन अंग्रेजी में लिखे हुए आर्टिकल्स को एक टेक्स्ट टू स्पीच सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर कर बोलते हुए वीडियोस में कन्वर्ट किया जा सकता है। अगर आप सिर्फ दसवीं पास हैं और इस तरह का काम आपने आज से पहले कभी नहीं किया है तो भी आप ये काम कर पाएंगे। चाहे आप स्टूडेंट हैं, हाउसवाइफ हैं, कोई जॉब करते हैं या व्यापार करते हैं, आप ये काम 100% कर पाएंगे। आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो के खत्म होने से पहले आप अंग्रेजी में बोलता हुआ, जानकारियों से भरा हुआ एक YouTube वीडियो बनाना सीख चुके होंगे। देखिए दोस्तों, काम करने का तरीका यह रहेगा। सबसे पहले पांच अलग-अलग वेबसाइटों से 100% फ्री में कॉपीराइट फ्री कंटेंट, आर्टिकल्स या सामग्री निकाल लेनी है। यह कैसे करना है मैं आपको इसी वीडियो में करके दिखाऊंगा भी और सिखाऊंगा भी। उसके बाद 100% फ्री पांच अलग-अलग text to speech mobile apps का इस्तेमाल करके इन अंग्रेजी में लिखे हुए आर्टिकल्स को एक अंग्रेजी भाषा में बोलने वाली रोबोटिक आवाज में कन्वर्ट कर लेना है। पांच अलग-अलग text to speech mobile apps मैं इसलिए आपके लिए लेकर आया हूं इस वीडियो में क्योंकि हर text to speech mobile app में जो रोबोटिक वॉइस है उसका प्रोनाउंसिएशन या उच्चारण अलग-अलग है। ये सब भी मैं आपको इसी वीडियो में करके दिखाऊंगा। उसके बाद एक 100% free mobile phone screen recorder का इस्तेमाल कर कर इन अंग्रेजी में लिखे हुए आर्टिकल्स और अंग्रेजी में बोलती हुई रोबोटिक आवाज को स्क्रीन रिकॉर्ड कर लेना है। यह भी मैं आपको बहुत बारीकी से दिखाऊंगा भी और सिखाऊंगा भी इसी वीडियो में। उसके बाद एक बहुत ही बढ़िया 100% free mobile phone video editor का इस्तेमाल कर कर इन सबको आपस में आर्टिस्टिक तरीके से जोड़ देना है और एक सुंदर सा अंग्रेजी भाषा में बोलता हुआ वीडियो तैयार कर लेना है। ये एडिटिंग करना भी मैं आपको इसी वीडियो में पूरी तरह से सिखाऊंगा। उसके बाद इस नए बने हुए वीडियो को एक नया YouTube चैनल बनाकर उस पर अपलोड कर देना है। नया YouTube चैनल बनाना और उस पर वीडियो कैसे अपलोड करना है यह भी मैं आपको इसी वीडियो में सिखाऊंगा। तो आप इतना कुछ सीखने जा रहे हैं इस एक ही वीडियो में, तो वीडियो तो लंबी होगी दोस्तों, पर आप पूरी वीडियो देखिए, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा और आप सारा काम अपने नए या पुराने मोबाइल फोन से ही कर पाएंगे, आपको लैपटॉप की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और सबसे बड़ी बात यह कि आपकी जेब से एक पैसे की भी investment नहीं होगी। तो चलिए अब मेरे लैपटॉप और मोबाइल पर चलते हैं और मैं आपको सिखाना शुरू करता हूं। तो फ्रेंड्स, ये है मेरे लैपटॉप का स्क्रीन। अभी मैं आपको अपने मोबाइल फोन पर भी लेकर चलूंगा। इनफैक्ट आज के वीडियो में 70-80% काम मैं आपको मोबाइल फोन पर ही दिखाने जा रहा हूं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये दिखाता हूं कि आपको कंटेंट कहां से मिलेगा अपने YouTube चैनल पर डालने के लिए, और वो भी फ्री में, वो भी कॉपीराइट फ्री। तो चलिए सबसे पहले वो ढूंढते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको आज पांच ऐसी फ्री साइट्स के बारे में बताने जा रहा हूं जहां से आप अनलिमिटेड कंटेंट हर कैटेगरी का निकाल सकते हैं। ठीक है, कॉपीराइट फ्री है। इनफैक्ट आपको कॉपीराइट राइट्स भी साथ में ही मिलते हैं और वो भी राइटिंग में। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहली साइट है FreeplrDownloads.com। मैंने इस वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप क्लिक करेंगे तो ये इस तरह से आपके लैपटॉप पर खुल जाएगी और इसी तरह से ये आपके मोबाइल फोन पर भी खुलती है। मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए, मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक किया तो ये मेरे मोबाइल फोन में FreeplrDownloads.com की साइट खुल गई है। अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि आप अपने मोबाइल फोन में ही किस तरह से एक डेस्कटॉप साइट खोल सकते हैं। अब आप देखेंगे मेरे मोबाइल फोन में सबसे ऊपर राइट हैंड पे तीन डॉट्स लगे हैं। मैंने यहाँ क्लिक किया तो देखिए एक ये विंडो खुल गई। इस विंडो में नीचे से थर्ड कैटेगरी है जहां लिखा है डेस्कटॉप साइट। जैसे ही मैं यहाँ क्लिक करूंगा तो ये वेबसाइट अब डेस्कटॉप मोड में मेरे मोबाइल फोन पर खुल चुकी है। बिल्कुल कोई फर्क नहीं है दोस्तों। इनफैक्ट आप कोई भी वेबसाइट, चाहे वो मैं बताऊं या आपको कहीं और से पता चले, इस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन में खोल सकते हैं, ठीक है। यानी कि आपको लैपटॉप की कतई आवश्यकता नहीं पड़ती है, बिल्कुल भी फ़र्क नहीं है। आजकल जितनी भी मॉडर्न वेबसाइट्स बनती हैं इस तरह से कि वो जिस तरह से आपके लैपटॉप में चलती हैं ठीक उसी तरह से आपके मोबाइल फ़ोन में भी बखूबी चलती हैं। लेकिन मैं आपको सारी डिटेल्स लैपटॉप में इसलिए दिखाना पसंद करता हूं क्योंकि लैपटॉप का स्क्रीन बड़ा होता है, मेरे लिए आपको समझाना आसान रहता है, आपके लिए समझना आसान रहता है, ठीक है दोस्तों। तो मैं अब मोबाइल फ़ोन आपके सामने से हटा देता हूं और सारी डिटेल्स आपको अपने लैपटॉप पर ही ले जाकर देता हूं। तो देखिए दोस्तों, अब ये हम दोबारा लैपटॉप पर आ चुके हैं। मैं दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इस FreeplrDownloads dot com site के ऊपर कोई किसी तरह का रजिस्ट्रेशन या साइन अप भी नहीं है। सीधे सीधे आप फ्री में कंटेंट डाउनलोड करके ले जाइए, सब कॉपीराइट फ्री है विद लाइसेंस। तो दोस्तों ये पहली साइट है जहां से हमें 100% फ्री कॉपीराइट फ्री कंटेंट मिलने जा रहा है, ठीक है। अब वो कंटेंट किस किस तरह का है, किस किस कैटेगरी का है, वो मैं आपको दिखा देता हूं जल्दी से। अब देखिए दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि इस FreeplrDownload site के ऊपर कितनी सारी कैटेगरीज में कितना सारा कंटेंट मिलता है और सब कॉपीराइट फ्री है। देखिए आप देखेंगे addiction, advertising, affiliate marketing. Affiliate marketing आज की डेट में बहुत हॉट टॉपिक है। अगर आप अपने YouTube चैनल के ऊपर एफिलिएट मार्केटिंग से रिलेटेड बहुत अच्छा इंफॉर्मेटिव जेन्युइन कंटेंट डालते हैं तो बहुत ज़्यादा चलता है, बहुत ज़्यादा लोग देखने में इंटरेस्टेड होंगे दोस्तों, ठीक है। अमेजॉन, ठीक है, ब्यूटी ब्लॉगिंग, ब्यूटी ब्लॉगिंग से रिलेटेड बहुत ज़्यादा चैनल्स सक्सेसफुल होते हैं YouTube के ऊपर, आप जानते ही होंगे। बॉडी बिल्डिंग, बिजनेस, ठीक है, और उसके बाद देखेंगे copy writing, dating, email marketing. आज की डेट में सब कुछ ईमेल से ही तो होता है दोस्तों, चिट्ठी लिखकर तो कोई भी नहीं भेजता है, ठीक है। तो ईमेल मार्केटिंग कैसे करते हैं, अगर आप वीडियोस बनाकर इस टॉपिक के ऊपर अपने चैनल पर डाल देते हैं YouTube के, तो आप देखेंगे कि लोग बहुत इंटरेस्टेड होंगे, ठीक है। और सब कुछ यहाँ से फ्री में मिलेगा। मैं कैसे मिलेगा मैं आपको भी दिखाऊंगा डाउनलोड करके, ठीक है। जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि कैसे उसको बहुत इंटरेस्टिंग बनाना है, कैसे वहाँ पे जो भी लिखा हुआ है उसको एक automated text to speech tool के ज़रिए, और एक नहीं पांच पांच अलग अलग टूल मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ प्रैक्टिकली इसी वीडियो में, किस तरह से आप बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो बनाकर अपने YouTube चैनल पर डाल सकेंगे जिसे हज़ारों लोग आकर देखेंगे, ठीक है। और नीचे आएंगे, देखेंगे फिनेंस से रिलेटेड, एंटरप्रेन्योर से रिलेटेड, फेसबुक से related, fitness, health, internet marketing, बहुत सारे टॉपिक्स हैं दोस्तों। वेट लॉस, ठीक है, एसईओ, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, यानी कि आज की डेट में अगर YouTube चैनल भी चलाना है तो उसके लिए भी एसईओ चाहिए कि आपके वीडियोस रैंक कैसे करें, उसके बारे में यहाँ पर बहुत सारा कंटेंट है जो जेन्युइन है, ठीक है, और वो आप खुद तो इस्तेमाल कर ही सकते हैं, आप दूसरों को अपने YouTube चैनल के ऊपर वीडियोस बनाकर डाल दीजिए, लोग आकर उसको देखेंगे, वो वायरल हो सकता है दोस्तों, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर ये दिखाता हूँ कि ये अलग अलग कैटेगरीज के कंटेंट डाउनलोड कैसे करने हैं और वो भी कॉपीराइट फ्री। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर जहाँ कैटेगरीज का कॉलम है, मैं आपको दिखाता हूं, यहां मैं क्लिक करता हूं तो देखिए यहां पर लिखा हुआ है फ्री ई बुक्स, ठीक है। तो ये सारी ई बुक्स हैं जो यहां से हम डाउनलोड कर सकते हैं, सैकड़ों की तादाद में है अलग अलग कैटेगरीज में, ठीक है। उसके अलावा हम यहाँ से आर्टिकल्स भी डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। आर्टिकल्स यानी कि वो एक किताब या बुक जितना ज़्यादा कंटेंट नहीं होगा, कम होगा, एक पेज का, आधे पेज का, दो पेज का, तो उसको फिर ई बुक नहीं कहते हैं, उसको आर्टिकल कहते हैं। होते वो भी फ्री ही हैं, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पर जितनी इतनी सारी कैटेगरीज हैं, इसमें से मैं एक कैटेगरी चूज कर लूंगा, एफिलिएट मार्केटिंग चूज करते हैं। तो आप देखेंगे दोस्तों ये यहाँ पर करीब 25-26 ई बुक्स खुल चुकी हैं जिनमें वर्ल्ड क्लास जेन्युइन कंटेंट है कि एफिलिएट मार्केटिंग के मास्टर कैसे बने, ठीक है। यानी कि सिर्फ एफिलिएट मार्केटिंग की कैटेगरी के अंदर ही इस free PLR download site के ऊपर 26 से ज्यादा YouTube वीडियोस का मटेरियल हमें मिल चुका है। यानी हम 25-26 YouTube वीडियोस सिर्फ और सिर्फ एफिलिएट मार्केटिंग पर ही बना सकते हैं और सिर्फ पीएलआर डाउनलोड एक साइट के ऊपर। मैं इसी तरह की चार और फ्री साइटें आपको इसी वीडियो में बताने जा रहा हूं। सोचिए कितना ज्यादा कंटेंट है और ये सिर्फ एक कैटेगरी है। मैं यहां से आपको एक फ्री ई बुक डाउनलोड करके अब दिखाता हूं। सबसे पहली डाउनलोड करते हैं, मैं यहां क्लिक करूंगा ऊपर, तो देखिए दोस्तों ये एक पेज खुल गया। आप यहां देख सकते हैं ये एक बुक है जिसे हमने डाउनलोड करना है, ये उसका डिस्क्रिप्शन है, ठीक है। उसके नीचे आते हैं तो देखिए लिखा हुआ है 47 पेजेस, सैंतालीस पेज है इस ई बुक के अंदर, ठीक है। अब यहाँ ऊपर देखेंगे licence, master resale licence MRR। इसका मतलब ये है कि आप जब इस बुक को डाउनलोड करेंगे, जो मैं भी आपको करके दिखाऊंगा, तो साथ में हमें एक मास्टर रीसेल लाइसेंस भी मिल जाता है। यानी कि हम खुद तो इसको इस्तेमाल कर ही सकते हैं बिना किसी कॉपीराइट के डर के, हम इसे आगे भी बेच सकते हैं। अगर आपका माइंड चलता है, दिमाग काम करता है, तो आप इससे काफ़ी पैसे कमा सकते हैं, ठीक है। अब हम नीचे आएंगे तो इसको डाउनलोड कर लेंगे। देखिए नीचे आएंगे, जहां डाउनलोड लिखा है यहाँ क्लिक करूंगा, देखिए डाउनलोड हो चुका है। देखिए ये डाउनलोड होके आ गया है। अब देखिए मैं इसको राइट क्लिक करूंगा और जहां लिखा है एक्सट्रैक्ट फाइल्स ये करूंगा। आप में से जो लोग ये काम मोबाइल में करना चाह रहे हैं उन लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि ये सारा प्रोसेस आपको मोबाइल में नहीं करना होता है, वहां ऑटोमेटिकली हो जाता है। मोबाइल फोन किसी भी कंपनी का हो, नया हो पुराना हो, कोई दिक्कत नहीं है, ऑटोमेटिकली हो जाता है। सिर्फ लैपटॉप में करने के लिए ये प्रोसेस करना पड़ता है, ठीक है दोस्तों। अब मैं यहाँ पर ओके कर दूंगा। अब देखिए ये फाइल एक्सट्रैक्ट हो चुकी है सिर्फ लैपटॉप के लिए, जैसा मैंने आपको अभी बताया। मैं इसको डबल क्लिक कर दूंगा तो देखिए ये खुल गया है। अब मैं इसको खोल लेता हूं तो देखिए दोस्तों जब हम इस पर्टिकुलर वेबसाइट से कोई भी कंटेंट डाउनलोड करते हैं तो हमें बहुत कुछ साथ में सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं, ठीक है। अब देखिए सबसे नीचे एफिलिएट मार्केटिंग से रिलेटेड 47 पेजेस या 47 पेजेस की बुक है, ये मैं अभी आपको खोल के दिखाऊंगा। उसके साथ में हमें और क्या मिला वो मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। सबसे ऊपर लिखा है ई कवर, ये खोलते हैं तो देखिए यहाँ पर हमें इस ई बुक के यानी इस एफिलिएट मार्केटिंग से रिलेटेड कंटेंट किताब के या बुक के तीन कवर पेज भी मिल सकते हैं। इसे हम चाहें तो किसी तरह से अपने YouTube वीडियोस में इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है, थंबनेल वगैरह में लगाने के लिए या वैसे ही कहीं पर। मैं आप ये आपको दिखाऊंगा वो भी सब कुछ कि किस तरह से आप इस ई बुक को एक बहुत ही सुंदर बोलने वाले YouTube वीडियो में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। वो सब कुछ अभी आपको दिखेगा, वीडियो लंबा होगा, बने रहिएगा बिना स्किप किए, ठीक है। अब मैं दिखाता हूं और हमें क्या मिलता है। मैं यहाँ से बैक जाऊंगा। अब देखिए सेकंड है फ्री पीएलआर डाउनलोड्स, इसे आप छोड़ सकते हैं, कुछ खास इंफॉर्मेशन नहीं है। उसके नीचे है एमआरआर लाइसेंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि ये जो ई बुक है, जो ये कंटेंट है जो हमने अभी डाउनलोड किया है, इसे हम आगे बेच सकते हैं, ठीक है, पर्सनल यूज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी और प्रोडक्ट या और कंटेंट के साथ मिला के इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। हम इसका कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों, बेच सकते हैं, किसी को गिफ्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसके हमारे पास रीसेल राइट्स भी हैं, ठीक है, यानी कि हम किसी और को बेच सकते हैं, पैसे ले सकते हैं, ठीक है। मास्टर रीसेल राइट्स भी हैं, ठीक है, या इसको हम किसी को फ्री में भी दे सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हम किसी और व्यक्ति को ये राइट भी दे सकते हैं कि अगर वो व्यक्ति चाहे तो इस ई बुक को हमसे खरीद ले या आपसे खरीद ले और आगे बेच ले, ये राइट भी आप किसी को दे सकते हैं, ठीक है। इतने सारे राइट्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, ठीक है। तो इससे आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाते हैं कि आप पर कभी भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगी, ठीक है। अब हम इसको क्लोज कर देते हैं इस विंडो को। अब हम अपनी एफिलिएट मार्केटिंग से रिलेटेड ई बुक खोल के देख लेते हैं। तो दोस्तों एफिलिएट मार्केटिंग से रिलेटेड ये ई बुक यहाँ डाउनलोड हो चुकी है, पीडीएफ फॉर्मेट में है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ लिखा हुआ art and business of affiliate marketing, ठीक है, और नीचे इसकी पूरी डिटेल्स हैं। अब मैं आपको इसी वीडियो में एक नहीं पांच अलग-अलग बहुत ही बढ़िया फ्री ऑफ कॉस्ट टूल्स के जरिए ये दिखाऊंगा जो मोबाइल फोन पर ही चलते हैं दोस्तों, कि कैसे ये सब कुछ एक बोलने वाले वीडियो में कन्वर्ट होता है। ये मैजिक आप इसी वीडियो में देखेंगे, ठीक है, आप अंत तक बने रहिए, ठीक है। तो ये वो हमारी ई बुक है दोस्तों, ये पूरे 47 पेज हैं जैसा हमने उसमें दिखाया था। किसी में 50 पेज हो सकते हैं, किसी में 10 हो सकते हैं, किसी में 500 हो सकते हैं, ये तो अलग-अलग ई बुक्स पर डिपेंड करेगा, ठीक है। अब ये ई बुक हमारे पास आ चुकी है दोस्तों। तो दोस्तों ये तो हुई एक FreeplrDownloads.com, जहां से हमने एक फ्री ई बुक डाउनलोड करके आपको दिखाई, ठीक है। अब आप चाहें तो जितनी मर्जी ई बुक्स इस पर्टिकुलर फ्री साइट से डाउनलोड करके ले जा सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको और दो तीन साइटें दिखाता हूं जहां से हम अपने YouTube वीडियोस के लिए कंटेंट डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अब दूसरी साइट पर चलते हैं। अब मैं यहां से इसको क्लोज कर दूंगा, इसे भी क्लोज कर दूंगा। अब मैं दूसरी साइट आपको खोल के दिखाता हूं। ये है दोस्तों दूसरी साइट। अब देखिए दोस्तों, इस साइट का नाम है BigProductStore dot com. ठीक है, इस साइट का लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। जैसे ही वहां क्लिक करेंगे ये इस तरह से खुल जाएगी और इसी तरह से आपके मोबाइल फ़ोन पर भी खुलेगी। हमने सब एक्सपेरिमेंट करके रखे हुए हैं, बिल्कुल चिंता मत कीजिए। अगर कहीं अटक जाते हैं तो अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग्स चेक कर लीजिए। हम आपको जो भी जानकारी देते हैं दोस्तों कि ये आ, साइट लैपटॉप पर चलेगी, ये मोबाइल पर चलेगी, हम 10-10 बार चेक करते हैं। ठीक है, तो कहीं पर भी कोई डाउट की गुंजाइश नहीं छोड़ते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये आपके लैपटॉप मोबाइल दोनों पर सारी साइटें चलेंगी, जो नहीं चलेगी आपको बता दिया जाएगा। तो दोस्तों देखिए, इस पर्टिकुलर साइट के ऊपर आपको जो फ्री प्रोडक्ट्स मिलेंगे या जो आपको फ्री कंटेंट या ई बुक्स मिलेंगी या आर्टिकल्स मिलेंगे वो सिर्फ यहां मिलेंगे दोस्तों। इस साइट के ऊपर पेड कंटेंट भी है, हमने रिसर्च की है, तो इसीलिए मैं आपको बाकी की डिटेल्स इस साइट के ऊपर नहीं दिखा रहा हूं, वो पेड है, तो पेड तो हमने लेना ही नहीं है। आप मेरे वीडियोस देखते हैं मेरे चैनल पर आकर, क्योंकि आपको ये पूरा भरोसा है कि मैं सिर्फ और सिर्फ वही दिखाऊंगा जो 100% फ्री है। ठीक है, तो वो हमने रिसर्च करके रखा हुआ है, वो सिर्फ यहां है इस साइट के ऊपर। ठीक है, अब मैं इस पर क्लिक करूंगा। देखिए दोस्तों, इस साइट के ऊपर जो फ्री प्रोडक्ट्स हैं कम हैं, लेकिन हमने आपको इसलिए दिखाए हैं क्योंकि क्वालिटी बहुत अच्छी है, इवन फ्री बुक्स की भी। ठीक है, और जो बाकी हैं वो पेड हैं, वो हमने नहीं लेनी है, सिर्फ ये वाले देखने हैं दोस्तों। ठीक है, अब देखिए यहाँ वेट लॉस से रिलेटेड है और भी बहुत सारे, यहाँ पर भी एफिलिएट मार्केटिंग से रिलेटेड कंटेंट है। तो यहाँ से भी आप, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको दूसरी साइट पर दिखाया था, कंटेंट डाउनलोड कर सकते हैं, प्रोसेस वही है। ठीक है, तो ये हो गई हमारी दूसरी साइट दोस्तों। ठीक है, अब मैं आपको लेकर चलता हूं तीसरी उस साइट के ऊपर जहां आपको फ्री कंटेंट मिलेगा। इसका नाम है IndigitalWorks dot com. ठीक है, इस वेबसाइट का लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह से आपके लैपटॉप पर खुल जाएगी और आपके मोबाइल फोन पर भी खुल जाएगी। हमने चेक कर लिया है, एक नहीं कई बार। ठीक है, अब दोस्तों मैं दिखाता हूं कि इस साइट के ऊपर आपको फ्री में कंटेंट कहां से मिलेगा। ठीक है, वीडियो पूरा देखिएगा, स्किप करके देखेंगे तो पेड वाले ऑप्शंस पर पहुंच जाएंगे, फिर मुझे आप कमेंट करेंगे जी आपने फ्री बताया था, यहां तो पेड है। देखिए दोस्तों, ये जितनी भी साइट्स हैं आफ्टर ऑल इनके कोई मालिक हैं, कोई ओनर्स हैं, जहां पर ऑफिस चलते हैं और वहां पे स्टाफ काम करता है, तो इन्हें कमाई भी करनी है, तो ये कुछ कंटेंट फ्री में डाल देते हैं अपनी साइट के ऊपर। हम रिसर्च करके वही ढूंढ कर आपके लिए लेकर आते हैं। ठीक है, और ताकि आपका समय खराब ना हो और आप सीधे फ्री वाले कंटेंट के ऊपर जाकर अपना काम कर लें। ठीक है, अब यहां पर देखिए फ्री प्रोडक्ट सबसे ऊपर हमें एक लिस्ट दिखती है। देखिए यहां देख रहे हैं आप, मैं जब अपना कर्जर फ्री प्रोडक्ट्स पर लेकर जाता हूं तो यहाँ दिखता है फ्री ई बुक, सॉफ्टवेयर, वीडियोस, बहुत कुछ है फ्री, ठीक है। हम यहाँ से आज सिर्फ ई बुक्स फ्री में डाउनलोड करने आए हैं, तो वो मैं आपको खोल के दिखाता हूँ फ्री ई बुक्स वाला ऑप्शन। तो देखेंगे दोस्तों यहाँ पर हमें फ्री ई बुक्स दिख रही हैं। अब देखिए दोस्तों इस साइट के ऊपर हमें कैटेगरी वाइज फ्री बुक्स नहीं दिखती हैं, ठीक है, या फ्री कंटेंट नहीं दिखता है, हमें ये देखना होता है। देखिए यहाँ पर एक बुक है, अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है द वॉरियर मार्केटर, ठीक है, और उसके नीचे आएंगे तो ये और बहुत सारी बुक्स हैं, ठीक है। अब ये अलग-अलग कैटेगरीज की हैं। अब और थोड़ा सा आप नीचे आएंगे दोस्तों तो यहाँ आप देखेंगे कि और भी काफ़ी सारा कंटेंट है, ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट है दोस्तों। अब मैं आपको नीचे ले जाकर दिखा देता हूँ, बहुत सारे पेजेस हैं, ये आपको चेक करना पड़ेगा एक एक करके। यहाँ पर आपको कैटेगरी वाइज इस पर्टिकुलर साइट पर नहीं मिलता है, ठीक है, लेकिन ये सब फ्री है, कॉपीराइट फ्री है और आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं बेधड़क और उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए एक बहुत ही सिंपल सा रजिस्ट्रेशन होता है, नाम डालना है, यूजर नेम डालना है, अपना ईमेल आईडी डालना है, फ्री रजिस्ट्रेशन है, ठीक है। और लिखा हुआ है डाउनलोड 500 प्रोडक्ट्स फॉर फ्री, और उसके बाद रजिस्टर करेंगे, रजिस्टर हो जाएगा, एक मिनट का है, ठीक है। और ये सारा कंटेंट आप यहाँ से निकाल कर ले जा सकते हैं दोस्तों। आप चिंता मत कीजिए, मैं अभी आपको ये भी दिखाऊंगा कि किस तरह से इस कंटेंट को एक बहुत ही खूबसूरत बोलने वाले वीडियो में कन्वर्ट करना है जिसमें आपको खुद बोलना ही नहीं पड़ता है, ठीक है। अब दोस्तों मैंने ऐसी तीन साइट्स के बारे में आपको इंफॉर्मेशन दे दी जहां से फ्री में बहुत सारा कंटेंट आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा दो और साइट्स हैं जो मैंने अभी आपको यहां पर नहीं दिखाई हैं, लेकिन मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन साइट्स के लिंक भी डाल दूंगा जहां से इन तीन साइटों के जैसे ही आप बहुत सारी ई बुक्स, आर्टिकल और कंटेंट वगैरह फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। यानी कि टोटल पांच हैं, दिखा मैं तीन ही रहा हूं क्योंकि वीडियो फिर लंबी हो जाती है, ठीक है। तो पांच हैं, आप देखेंगे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पांच साइटों के लिंक हैं जहां से आप फ्री में ई बुक्स और कंटेंट डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अब मुद्दे की बात यह आ गई कि कंटेंट तो चलिए अब डाउनलोड आप कर लेंगे, आप सीख गए कैसे करना है, ठीक है, आपने देख लिया। अब इस बहुत ही बढ़िया कंटेंट को हम एक सुंदर से बोलने वाले वीडियो में कैसे कन्वर्ट करेंगे जिसमें आपने नहीं बोलना है, एक कंप्यूटराइज्ड आवाज ने बोलना है, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको वो दिखाता हूं और वो सारा कुछ अब मैं आपको अपने मोबाइल फोन पर ही दिखाऊंगा दोस्तों, ठीक है। तो चलिए मेरे मोबाइल फोन पर। तो फ्रेंड्स ये है मेरा मोबाइल फोन, आप देख सकते हैं एक टेक्स्ट टू स्पीच ऐप मैंने यहां पर आपको दिखाई हुई है। इसका नाम है वॉइस अलाउड रीडर, फ्री है, पांच मिलियन से ज्यादा डाउनलोड हैं। इस मोबाइल ऐप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया। जैसे ही क्लिक करेंगे ये इस तरह से आपके मोबाइल फोन पर आ जाएगी। इसको अब हम इंस्टॉल कर लेंगे। अब इसको ओपन कर लेंगे।
Open any file you would like to read or listen ebook, HTML, TXT, Doc, PDF.
अब देखिए दोस्तों, ये एक मोबाइल ऐप है जो ऑटोमेटिक टेक्स्ट टू स्पीच बोलकर आपको देती है और फ्री में देती है, ठीक है। तो ये अपना इंट्रोडक्शन दे रही है, आपने सुना, ठीक है। अब दोस्तों मैंने आपके सामने ही थोड़ी देर पहले एक ई बुक डाउनलोड करके आपको दिखाई थी। अब उस पूरी ई बुक को मैं इस पर्टिकुलर मोबाइल ऐप में डाल देता हूं, ठीक है, और आपको दिखाता हूं किस तरह से ये text to speech mobile app जो 100% फ्री ऑफ कॉस्ट है, हमारी उस ई बुक को पढ़ना शुरू कर देती है और बहुत ही अच्छी तरह से, और ये सब कंप्यूटराइज्ड होता है, ठीक है। अब मैं आपको करके दिखाता हूं। अब देखिए यहाँ एक विंडो खुल गई है, यहाँ लिखा हुआ है to open an e book, PDF, text to other document file वगैरह। अब देखिए जहां लिखा हुआ है डोंट शो दिस अगेन, मैं यहाँ पहले क्लिक कर दूंगा और उसके बाद ओके कर दूंगा, ठीक है। अब देखिए सबसे ऊपर मेन्यू बार में जहां पर फाइल का एक आइकन है, मैं यहाँ क्लिक करूंगा। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है allow voice aloud reader to access photos वगैरह, इसको अलाउ करना है दोस्तों, ओके कर देना है। अब देखिए दोस्तों सबसे नीचे आप देख सकते हैं art and business of affiliate marketing, यही वो ई बुक है जो हमने डाउनलोड की थी, आपको याद होगा। मैं इसको अब सेलेक्ट कर लूंगा। अब देखिए सबसे नीचे राइट हैंड में जहां लिखा है ओपन फाइल, मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब देखिए ये एक इस तरह से ऐड आ जाएगी आपके पास भी। आप सबसे ऊपर जहां क्रॉस का बटन है यहां से इसको बंद कर दीजिए। देखिए मैं बिना एडिट किए छोटी-छोटी चीज़ें भी इसलिए दिखाता हूं कि आप में से काफ़ी ऐसे लोग होंगे जो कहीं ना कहीं अटक जाएंगे, ठीक है, और वो कर नहीं पाएंगे, कमाई नहीं कर पाएंगे। तो मैं कुछ भी एडिट नहीं करता हूं, जो भी सामने आता है वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं और ये एक्सप्लेन करता हूं कि उसके वहां होने का कारण क्या है, ठीक है, ताकि आपको पूरी डिटेल्स मेरे वीडियोस में मिलें। अब देखेंगे दोस्तों हमारी वो ई बुक जो थोड़ी देर पहले हमने डाउनलोड की है, इस text to speech mobile app में आ चुकी है। आप देख सकते हैं पूरी हमारी वो ई बुक है, आप पूरा देख सकते हैं, उतने ही पेजेस हैं, ठीक है। ये हमारी ई बुक यहाँ पर आ चुकी है। अब सबसे पहले हम इसको सुनकर देख लेते हैं और उसके बाद मैं आपको ये भी दिखाऊंगा, सिखाऊंगा कि इसको रिकॉर्ड कैसे करना है, क्योंकि हमें तो इसका एक बहुत ही सुंदर सा YouTube का वीडियो बनाना है दोस्तों, ठीक है। तो सबसे पहले ये सुनते हैं कि ये टेक्स्ट टू स्पीच टूल काम कैसे करता है। इसी तरह के चार और टेक्स्ट टू स्पीच करने वाली मोबाइल ऐप हमने ढूंढ के आपके लिए रखी हुई हैं और वो मैं इसी वीडियो में आपको दिखाऊंगा, क्योंकि सभी text to speech mobile apps जो हैं वो अलग-अलग तरह की वॉइसेस देती हैं, अलग-अलग तरह के फीचर्स हैं। आपने पैसे कमाने हैं तो आपके पास एक नहीं कई अलग-अलग तरह के औजार या हथियार होने चाहिए, तभी आप कामयाब होते हैं दोस्तों, ठीक है। तो वो सब हमने रिसर्च करके आपके लिए ढूंढ के रखा हुआ है, इसी वीडियो में आपको सब मिलेगा। सबसे पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ कि ये particular text to speech mobile app हमारी इस ई बुक को किस तरह से पढ़ती है, ठीक है, और वो पढ़ेगी ऑटोमेटिकली, एक रोबोट पढ़ेगा, रोबोट आवाज पढ़ेगी, ठीक है। अब देखिए जहां प्ले का बटन है, मैं यहां क्लिक करूंगा।
Of affiliate marketing. What is affiliate marketing? Affiliate marketing is a type of marketing where an individual promotes another person's product or service and makes a commission from each sale.
अब मैं इसको रोक देता हूं। आपने सुना दोस्तों कि इस मोबाइल ऐप के सॉफ्टवेयर में एक रोबोटिक आवाज़ है या जिसे कह लीजिए रोबोट बोलता है, ठीक है, जो सुनने में बिल्कुल साफ है, ठीक है। अब देखिए इस मोबाइल ऐप में एक और बहुत अच्छा फीचर है कि जिस भी पैराग्राफ पर आकर ये मोबाइल ऐप बोलना शुरू करती है वहाँ पर ये हाईलाइट हो जाता है। आप देखेंगे ये येलो कलर में ये पैराग्राफ हाईलाइट हो चुका है और जिस शब्द को ये रोबोटिक आवाज़ बोलती है वो शब्द भी हाईलाइट होता है। अब दोबारा देखिएगा,
Marketer has no responsibilities for the product quality, delivery or maintenance of product, other than the
देख लिया दोस्तों आपने, यानी कि ये बहुत ही यूज़र फ्रेंडली एक मोबाइल ऐप है जहां पर बोलने वाली रोबोटिक आवाज़ बहुत बढ़िया तरीके से एक तो आपको समझ आती है या आपके ऑडियंस को समझ आएगी, क्योंकि आपने इसको एक YouTube वीडियो में कन्वर्ट करना है, वो भी मैं आपको अभी करके दिखाऊंगा। अब दोस्तों मैं आपको इसी मोबाइल ऐप की कुछ और फीचर्स भी दिखाता हूं। देखिए यहाँ पर आखिर में एक बटन है, मैं यहाँ क्लिक करूंगा। अब आप देखेंगे यहाँ पर तीन ऑप्शंस हैं, rate, pitch and volume. Volume को आप पाँच पर ही रखिएगा, फाइव पर। पिच से हम जो बोलने वाली रोबोटिक आवाज़ है उसकी पिच को कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं आपको करके दिखा देता हूँ पिच कम ज़्यादा कैसे होती है। अभी फिलहाल आपने सुनी जो एक नंबर पर पिच थी, अब मैं आपको ये थोड़ी बढ़ाकर दिखा देता हूँ। अब मैं प्ले करके दिखाता हूँ आपको।
Product. Other than the moral responsibility to their customers of promoting products of high value to them.
आपने देख लिया दोस्तों। अब मैं इसको वापस ले जाता हूँ एक पर ही,
Participate in affiliate marketing. Affiliate marketing allows you the opportunity to work part-time or full-time while building a generous residual income.
ठीक है। अब देखिए यहाँ उसके ऊपर एक और ऑप्शन है जहां लिखा हुआ है रेट। रेट का मतलब यह है कि जो बोलने वाली रोबोटिक आवाज़ है वो कितनी स्लो या तेज बोल सकती है, ये आप कंट्रोल कर सकते हैं। मैं आपको करके दिखाता हूं। अभी ये एक एवरेज आवाज़ है, ठीक है। अब मैं इसको थोड़ा सा तेज आपको बुलवा के दिखाता हूं।
There are also effective low to no budget marketing methods available. The product owner is doing the major marketing to gain product or service exposure. Affiliate marketing is something you can start immediately while you're learning to create your
देखा आपने, आवाज़ की स्पीड बढ़ गई दोस्तों, ठीक है। मैं चाहूँ तो इसको और स्लो भी कर सकता हूं।
Affiliate marketing is a revenue generating activity that you can do while you build your main internet profit stream.
देख लिया आपने दोस्तों, ये मैं कंट्रोल कर सकता हूं। फिलहाल मैं इस पिच और रेट को जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है वहीं पर ले जाता हूं जो वन है। तो इस तरह से आप आवाज़ की क्वालिटी, उसकी स्पीड बदल सकते हैं, उसकी पिच बदल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। इस मोबाइल ऐप के ऊपर ये फैसिलिटी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है और बहुत बढ़िया फैसिलिटी है। अब दोस्तों हमें अपनी इस ई बुक को इस रोबोटिक वॉइस के अंदर पूरा रिकॉर्ड करना है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि किस तरह से इस रिकॉर्डेड वॉइस को हम अपने YouTube वीडियो में इस्तेमाल करेंगे और बहुत ही सुंदर एक YouTube वीडियो बनाएंगे। वो भी आपको इसी वीडियो के अंदर पूरी डिटेल्स मिलेंगी। सबसे पहले मैं आपको ये पूरी ई बुक को इस रोबोटिक वॉइस में कन्वर्ट करके दिखाता हूँ। अब देखिए सबसे ऊपर राइट हैंड में जहाँ तीन बटन्स हैं इस मोबाइल ऐप में, मैं वहाँ क्लिक कर दूंगा। देखिए जहाँ लिखा हुआ है रिकॉर्ड साउंड फाइल, यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब देखिए सबसे ऊपर दो ऑप्शंस हैं, record sound file the next time I press the play button, यानी जैसे ही आप इस मोबाइल ऐप में प्ले बटन पर प्रेस करेंगे ये मोबाइल ऐप तुरंत लिखे हुए कंटेंट को रिकॉर्ड करना शुरू कर देगी बोल बोल कर, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन है कि long press play button to enable recording any time, यानी कि हम जैसे ही अपने प्ले बटन के ऊपर अपनी फिंगर ले जाकर कुछ देर के लिए प्रेस करेंगे तो रिकॉर्डिंग शुरू होगी। तो इन दोनों में से एक आप चूज कर सकते हैं, मैंने फर्स्ट वाला चूज कर लिया, ठीक है। अब हम यहाँ से वापस चले जाएंगे। अब देखिएगा जो हमारा प्ले बटन था वो रिकॉर्डिंग वाला बटन बन चुका है, उसके ऊपर एक रेड रंग का डॉट आ चुका है, ठीक है। अब मैं जैसे ही यहाँ क्लिक करूंगा ये रिकॉर्डिंग शुरू कर देगा, लेकिन उससे पहले हमें अपनी इस ई बुक में सबसे ऊपर आना है, क्योंकि रिकॉर्डिंग हमें यहाँ से शुरू करनी है, सबसे ऊपर से जहाँ लिखा है आर्ट एंड बिजनेस, ठीक है। तो आप अपनी फिंगर ले जाकर वहां रख दीजिए जहां से आपने रिकॉर्डिंग शुरू करनी है। आपको रिकॉर्डिंग बीच में से शुरू करनी है तो आपने अपनी फिंगर वहां ले जाकर दो बार टैप करनी है, तो ये रिकॉर्डिंग वहां से शुरू कर देगा, ठीक है। हमें रिकॉर्डिंग शुरू से शुरू करनी है तो सबसे ऊपर मैं अपनी फिंगर ले जाऊंगा और वहां पर दो बार टैप कर दूंगा, ठीक है। अब देखिए जैसे मैंने अपनी फिंगर टैप की ये बैकग्राउंड येलो हो गया, ओके। उसके बाद मैं ये जो रिकॉर्डिंग बटन है यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब आप देखेंगे दोस्तों ये रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी है। जब ये मोबाइल ऐप रिकॉर्ड करेगी अपनी आवाज़ में आपकी ये ई बुक या कोई भी आर्टिकल, तो उस वक्त आपको आवाज़ सुनाई नहीं देगी। आप कंफ्यूज मत होइएगा कि आप अपने वॉल्यूम बटन को ऊपर नीचे करने लगे, आपको उस वक्त ये सुनाई नहीं देगी, उस वक्त ये सिर्फ रिकॉर्डिंग करेगी। अब देखिए नीचे लिखा हुआ आ रहा है रिकॉर्डिंग 5 मिनट्स 10 सेकेंड्स 25 सेकेंड्स, ठीक है। ये एक्चुअल रिकॉर्डिंग का टाइम है, यानी कि इस पर्टिकुलर मोबाइल ऐप में अगर आप कोई भी आर्टिकल, ई बुक या कुछ भी डालते हैं और उसको कहते हैं कि भैया आप अपनी रोबोटिक आवाज़ में इसको बोलकर रिकॉर्ड करना शुरू कर दीजिए, तो ये बहुत तेज़ी से रिकॉर्ड करती है। यानी कि अभी हमें शुरू की रिकॉर्डिंग शुरू किए हुए सिर्फ 10-15 सेकंड ही हुए हैं, लेकिन इस पर्टिकुलर मोबाइल ऐप ने 10 मिनट की रिकॉर्डिंग कर दी है। जब हम इसको चलाएंगे तो 10 मिनट चलेगी, रिकॉर्डिंग सिर्फ 20 सेकंड में हो गई है। ये बहुत बड़ी फैसिलिटी है इस पर्टिकुलर मोबाइल ऐप की, इसीलिए सबसे पहले हमने ये वाली text to speech mobile app आपको खोलकर दिखाई है। और इसके अलावा दूसरी फैसिलिटी इस मोबाइल ऐप में ये है कि आप जिस भी फॉर्मेट में ई बुक डाउनलोड करेंगे, चाहे वो पीडीएफ है या कोई भी फॉर्मेट है, वो इस मोबाइल ऐप में एज इट इज़ डाला जा सकता है और उसकी वॉइस की रिकॉर्डिंग की जा सकती है, जैसे कि अब आपकी आंखों के सामने हो रहा है। ठीक है दोस्तों, हम चाहें तो किसी भी स्टेज के ऊपर रिकॉर्डिंग को रोक सकते हैं स्टॉप बटन दबाकर। ठीक है, अभी फ़िलहाल मैं ये सारी रिकॉर्डिंग आपको पूरी करके दिखाऊंगा और उसके बाद आपको थोड़ी सी प्ले करके भी दिखाऊंगा और उसके बाद मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि हम अपने सुंदर से YouTube वीडियो के अंदर इस वॉइस को इस्तेमाल कैसे करेंगे, वो दूसरा सॉफ्टवेयर है। आज मैं आपको कम से कम 8-10 अलग-अलग मोबाइल ऐप्स, वेबसाइट्स और सॉफ्टवेयर्स पे ले जाकर अलग-अलग औजार, टूल्स इस्तेमाल कर कर बिना एक पैसा खर्च किए सुंदर सुंदर YouTube वीडियोस बनाने के तरीके सिखा रहा हूं दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, हमारी ये ई बुक एक ऑटोमेटेड रोबोट आवाज में रिकॉर्ड हो चुकी है फ्री में, ठीक है। टोटल लेंथ है करीब करीब 48 मिनट, यानी 50 मिनट की, लेकिन ये रिकॉर्डिंग कर देती है ये मोबाइल ऐप सिर्फ 3-4 मिनट के अंदर, ठीक है। अब मैं आपको ये प्ले करके दिखाता हूं,
The art and business of affiliate marketing. What is affiliate marketing? Affiliate marketing is a type of marketing where an
ठीक है दोस्तों। मैं चाहूं तो बीच में जाके भी कहीं सुन सकता हूं, देखिए,
$20 a month. Although I do not recommend the free important thing to remember when writing a review.
ठीक है। तो ये दोस्तों हमारी ई बुक की ऑटोमेटेड रोबोट आवाज हमने रिकॉर्ड कर ली, ठीक है। आपकी जानकारी के लिए आपको एक जरूरी बात बता दूं दोस्तों कि इस particular text to speech mobile app में ये जो वॉइस रिकॉर्डिंग हुई है, ये जो ऑटोमेटेड रोबोटिक आवाज रिकॉर्ड हुई है, ये हमारे मोबाइल फोन में एक अलग जगह मिलती है, ठीक है। हालांकि यहाँ रिकॉर्डेड वॉइस की एक पाथ दे रखी है, लेकिन मैं आपको ये दिखाता हूं कि ये मोबाइल फोन में एग्जैक्ट मिलता कहाँ है। बाकी फाइल्स के मुकाबले थोड़ा अलग जगह मिलता है, तो आप कंफ्यूज ना हो जाएं, कहीं ये ना आपको मिले नहीं, तो वो मैं अब आपको दिखा देता हूं ले जाकर। अब मैं यहां से देखिए होम पेज खोल लूंगा अपना। अब देखिए सबसे ऊपर फाइल्स जहां लिखा है फाइल मैनेजर, मैं यहां क्लिक करूंगा। देखिए जहां इंटरनल स्टोरेज लिखा है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। देखिए जहां ये लिखा हुआ है एंड्रॉयड, आप देख सकते हैं गौर से, मैं यहां क्लिक करूंगा। जहां आपको ये एरो का एक ब्लैक साइन दिख रहा है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। उसके बाद देखिए जहां ये डेटा लिखा है, यहां क्लिक कर दूंगा। अब देखेंगे दोस्तों यहां पर लिखा हुआ है कॉम डॉट हाइपर आयोनिक्स, ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करना है। आपके मोबाइल फोन में भी ऐसा ही दिखेगा। ये देखिए हम इतनी रिसर्च करके आपको एक एक स्टेप इसलिए बताते हैं क्योंकि इतनी रिसर्च करने में हमारे कई कई दिन लगते हैं, ठीक है, आपका समय बचाने के लिए, ओके। और सारी चीजें आपको बिना एडिट किए दिखाते हैं ताकि आप कहीं भी कंफ्यूज ना हो, आप सब काम आराम से कर सकें। अब मैं यहां इसके ऊपर क्लिक करूंगा। अब देखिए ये जो फाइल्स लिखा है मैं इसको क्लिक कर दूंगा। अब आप देखेंगे दोस्तों जहां लिखा हुआ है the art and business of affiliate, ठीक है, और उसके नीचे इस फाइल का साइज लिखा है और लिखा है कि ये कब हमने रिकॉर्ड किया, 3 मिनट पहले, ठीक है। अब ये वो फाइल है जो हमने थोड़ी देर पहले अपने text to speech mobile app में रिकॉर्ड की है, तो ये यहां से मिलती है। अब मैं यहां से आपको ये प्ले करके भी एक बार दिखा देता हूं दोबारा से।
The art and business of affiliate marketing.
ये देखिए,
What in return all-time favorite ways to
ठीक है दोस्तों, तो ये इस तरह से आपके मोबाइल फ़ोन में ये पर्टिकुलर वॉइस फाइल या ऑडियो फाइल आपको मिलेगी, जो दूसरी एप्लीकेशन से थोड़ी अलग है, इसलिए मैंने आपको सारी डिटेल्स दी। तो चलिए अब हम इस ऑडियो फाइल को कॉपी करके अपने मोबाइल फ़ोन में ऐसी जगह रख लेते हैं जहां से निकालना आसान रहेगा। अब ये जो हमारी ऑडियो फाइल है इस पर मैं अपनी फिंगर थोड़ी देर के लिए रखूंगा दबा के। अब ये देखिए सेलेक्ट हो गई। अब सबसे ऊपर जहां तीन डॉट्स हैं यहाँ क्लिक कर दूंगा और जहां लिखा है मूव टू, हम चाहे तो कॉपी टू भी कर सकते हैं, मूव टू भी कर सकते हैं। हम कॉपी टू कर देंगे। अब जहां लिखा हुआ आया है इंटरनल स्टोरेज, यहाँ क्लिक कर देंगे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर इंटरनल स्टोरेज में एक म्यूजिक का फोल्डर है, आप देख सकते हैं, ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पर जहाँ नीचे लिखा है कॉपी here, मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा तो ये देखिए हमारी ये जो ऑडियो फाइल है ये यहाँ पर कॉपी हो गई। ये एक आसान लोकेशन पर कॉपी हो गई है हमारे मोबाइल फोन में, हम जब चाहें इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसी ऑडियो फाइल को इस्तेमाल करके मैं आपको एक सुंदर सा YouTube वीडियो बनाकर अभी दिखाने जा रहा हूं। लेकिन दोस्तों मैं उससे पहले आपको चार और text to speech mobile apps खोलकर उन पर काम करना दिखाऊंगा। जैसा कि थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, पैसे कमाने हैं तो आपके पास अलग-अलग किस्म के हथियार औजार होने चाहिए। एक हथियार या औजार से आप लड़ाई नहीं जीत सकते दोस्तों, ठीक है। तो इसके अलावा मैं आपको चार और text to speech mobile apps दिखाने जा रहा हूं। उनमें फीचर्स अलग हैं, उनमें रोबोटिक आवाज़ अलग है, उसकी क्वालिटी अलग है, ठीक है। तो हमें वो भी इस्तेमाल करने हैं, क्योंकि अगर आपने अपने सारे YouTube के वीडियो एक ही किस्म की आवाज़ के बना दिए तो वो उतने ज़्यादा अच्छे नहीं बनेंगे। अलग-अलग किस्म की रोबोटिक आवाज़ अगर है तो वो ज़्यादा पसंद की जाएगी व्यूअर्स या ऑडियंस के द्वारा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपने देख लिया कि किस तरह से हमने फ्री में ई बुक्स को डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद मैंने आपको ये भी दिखा दिया कि कैसे इस text to speech mobile app का इस्तेमाल कर कर उस ई बुक को बहुत ही बढ़िया रोबोटिक आवाज़ में बदल देना है, ठीक है। अब दोस्तों हमें इनको रिकॉर्ड करना है, यानी ये जो स्क्रीन पर आपको सब कुछ दिखा थोड़ी देर पहले, ठीक है, जो मैंने आपको एक ई बुक डाउनलोड करके दिखाई इस मोबाइल ऐप के ऊपर, और उसके बाद मैंने वहां पर एक रोबोटिक आवाज़ चलाकर दिखाई आपको, ये हमें रिकॉर्ड करना है सब कुछ। इन सब को रिकॉर्ड करना है, जिसमें जो दिख रहा है वो भी रिकॉर्ड हो और जो सुन रहा है वो भी रिकॉर्ड हो, क्योंकि तभी तो हम उसका एक सुंदर सा YouTube का वीडियो बना पाएंगे दोस्तों। अब वो रिकॉर्डिंग, जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग जिसको कहते हैं, मोबाइल फोन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग, वो कैसे होगी, वो कौन सी मोबाइल ऐप है जिससे होती है और वो 100% फ्री है, ठीक है। तो अब मैं वो मोबाइल फोन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने वाली ऐप खोल के दिखाता हूं। तो दोस्तों ये है वो mobile app A Z screen recorder, ठीक है। आपकी जानकारी के लिए दोस्तों बता दूं, मैं अपनी जितनी भी YouTube की वीडियोस मोबाइल फोन पर रिकॉर्ड करता हूं वो इसी ए जेड स्क्रीन रिकॉर्डर से ही करता हूं। डेढ़ साल हो चुका है, मैंने अभी तक एक पैसा नहीं दिया है। तो आप भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। नीचे आके देखेंगे कि करीब 50 मिलियन डाउनलोड्स हो चुके हैं, यानी 5 करोड़ से ज़्यादा। बहुत ही बढ़िया रिकॉर्डर है, ठीक है, और 100% फ्री है। बहुत ही बढ़िया मोबाइल फ़ोन स्क्रीन रिकॉर्डर है, बहुत अच्छा है, ठीक है। इस मोबाइल ऐप का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से क्लिक करेंगे तो ये इस तरह से आपके स्क्रीन पर खुल जाएगा। मैं इसको अब इंस्टॉल कर लेता हूँ। अब मैं इसको ओपन कर लूंगा। यहाँ पर ये जो भी है अलाउ करते चले जाएंगे। अब देखिए जहाँ लिखा हुआ है allow display over other apps, इसको आप सेलेक्ट करके ग्रीन कर लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ से डिस्प्ले ओवर अदर ऐप्स जाइए, एरो है, वापस चले जाएंगे। अब हम यहाँ से बैक आ जाएंगे। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, मेरे मोबाइल फोन के स्क्रीन पर इस मोबाइल ऐप का ये आइकन यहाँ बन के आ गया। अब मैं आपको दिखाता हूं कि इस स्क्रीन रिकॉर्डिंग मोबाइल ऐप को इस्तेमाल कैसे करना है। अब मैं इसको खोल लूंगा, ओके कर दूंगा। अब देखिए जहां पर ये सेटिंग का आपको एक धुंधला सा बटन दिख रहा है, मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब देखिए जहां ऊपर रेजोल्यूशन लिखा है, यहाँ पर मैं क्लिक कर दूंगा। अब इसमें देखिए जो रेजोल्यूशन है दोस्तों, सबसे ऊपर जहां पे 1080 लिखा है, 2340 इंटू 1080, ये आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। बस ये हमारा सेट हो गया। उसके बाद हम बैक आ जाएंगे और ये अपना स्क्रीन रिकॉर्डर दोबारा से ओपन कर लेंगे। अब देखिए दोस्तों, जहां पर नीचे आपको ऑरेंज में एक वीडियो का बटन दिख रहा है, जैसे ही मैं यहाँ क्लिक करूंगा रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी। अब देखिए यहाँ अलाउ कर देंगे, अलाउ कर देंगे, स्टार्ट नाउ। अब देखिए ये रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी। अब ये हमारी रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर राइट हैंड में हल्का सा आपको दिख रहा होगा, ये हाइड हो जाता है अपने आप, ठीक है। अब ये जो मेरा मोबाइल फोन का स्क्रीन है, इसकी रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी है दोस्तों, ठीक है। अब हम दोबारा से अपनी उस text to speech mobile app पर जाएंगे जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको दिखाई थी, ठीक है दोस्तों। ये हमारी मोबाइल ऐप थी, रिकॉर्डिंग अभी भी चालू है दोस्तों, क्योंकि मोबाइल फोन स्क्रीन रिकॉर्डर हमारा अभी भी ऑन है, ठीक है। अब जो ये प्ले का बटन है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। देखिए दोस्तों, इस वक्त ये जो A Z mobile phone screen recorder है, ये स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा है, साथ में आवाज भी रिकॉर्ड कर रहा है, लेकिन जो आवाज की रिकॉर्डिंग हो रही है वो बहुत अच्छी क्वालिटी की नहीं हो रही है, ठीक है। तो वो जो आवाज है, जो हमने रोबोट की आवाज पहले रिकॉर्ड की थी, अभी दो मिनट पहले आपको मैंने करके दिखाया था, इस्तेमाल हम उसी वॉइस को करेंगे, क्योंकि जो आपका YouTube वीडियो है उसमें आवाज का ही जादू है दोस्तों, ठीक है। तो आवाज बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया साफ होनी चाहिए। आपका YouTube वीडियो तभी चलता है अगर आवाज़ बहुत अच्छी है। एक बार देखने में बहुत अच्छा ना हो तो भी चल जाएगा, लेकिन आवाज़ का बहुत अच्छा होना अति आवश्यक है, ठीक है। तो दोस्तों अब मैं इस A Z mobile phone screen recorder को स्टॉप कर देता हूं। देखिए मैं यहां पर क्लिक करूंगा, साइड में जहां आपको ये दिख रहा है, ये देखिए, ठीक है, और जहां ये स्टॉप का बटन है मैंने स्टॉप कर दिया। अब मैं आपको ये प्ले करके भी दिखा देता हूं, ये देखिए।
अब ये हमारी रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर राइट हैंड में हल्का सा आपको दिख रहा होगा, ये हाइड हो जाता है अपने आप, ठीक है। अब हमारा ये जो।
तो दोस्तों इस तरह से हमारा ये स्क्रीन रिकॉर्डर काम करता है, ठीक है। अभी थोड़ी देर में मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से एक 100% free video editor mobile app के ज़रिए हम इन सब कंटेंट और रोबोटिक आवाज़ों को और मोबाइल फ़ोन स्क्रीन रिकॉर्डर को इस्तेमाल करके एक बहुत ही सुंदर सा एक YouTube का वीडियो भी बनाएंगे, वो भी मैं आपको इसी वीडियो में करके दिखाऊंगा। तो अब मैं आपको जल्दी से बाकी के चार text to speech mobile apps के बारे में भी जल्दी जल्दी बता देता हूं। अब आप देखेंगे दोस्तों, ये दूसरी 100% free text to speech mobile app है, ठीक है। इसके भी 1 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड हो चुके हैं, ओके। इस text to speech mobile app का भी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है। जैसे ही अपने मोबाइल फोन पर क्लिक करेंगे ऐसे खुल जाएगी, ठीक है। इंस्टॉल कर लेते हैं, उसके बाद ओपन कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये इस मोबाइल ऐप का होम पेज समझ लीजिए आप, ठीक है। अब देखिए सबसे ऊपर यहाँ पर जहां लैंग्वेजेस में एक बांग्ला लैंग्वेज दिखा रहा है, यहाँ पर हम लैंग्वेज बदल सकते हैं। मैं आपकी नॉलेज के लिए बता दूं दोस्तों, ये जो रोबोटिक आवाज़ें हैं ये सिर्फ इंग्लिश में नहीं हैं, बहुत सारी भाषाओं में हो सकती हैं। ये बांग्ला, हिंदी, पंजाबी, बहुत सारी भाषाएं हैं जिनके अंदर ये अलग-अलग text to speech mobile apps आपको आवाज़ें प्रोवाइड करवाती हैं। तो सबसे पहले हम ये भाषा बदलकर अंग्रेजी कर देंगे, इंग्लिश। अब देखिए इंग्लिश इंडिया की इंग्लिश भी हो सकती है, यूनाइटेड किंगडम की भी हो सकती है, ऑस्ट्रेलिया की भी हो सकती है। हम फिलहाल ओरिजिनल यूके की इंग्लिश ही इस्तेमाल करना चाहेंगे, क्योंकि हम अभी फ़िलहाल यूके या यूरोप या अमेरिका में रहने वाले लोगों को टारगेट कर रहे हैं। ये पर्टिकुलर YouTube वीडियोस हम उनके लिए बना रहे हैं ताकि वो लोग हमारे वीडियोस देखें। अब देखिए दोस्तों, हमने इस पर्टिकुलर मोबाइल ऐप में से जिस भी टेक्स्ट को वॉइस में कन्वर्ट करना है वो हमें यहाँ पेस्ट कर देना है, जहां आपको ये एरो का साइन दिख रहा है, ठीक है। तो हमने जो ई बुक पहले डाउनलोड की थी हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। अब दोस्तों हमने जो ई बुक थोड़ी देर पहले डाउनलोड की थी उसका पहला थोड़ा सा हिस्सा, कुछ पेजेस मैंने इस text to speech mobile app में यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दिए हैं, ठीक है दोस्तों। अब मैं आपको ये प्ले करके दिखाता हूं। आप देखेंगे ये text to speech mobile app पहली वाली से डिफरेंट है, ठीक है। अब देखिए मैं यहाँ पर जहां से मैंने शुरू करना है वो मैं सेलेक्ट कर लूंगा और उसके बाद अब देखिए जहां आपको एक स्पीकर का आइकन दिख रहा है मैं इस पर क्लिक कर दूंगा।
The art and business of affiliate marketing. What is affiliate marketing?
मैं थोड़ा सा हल्का कर देता हूं,
Affiliate marketing is a type of marketing where an individual promotes another person's product or service And makes a commission from each sale.
देखिए
आपने देखा दोस्तों, इस मोबाइल ऐप में जो आवाज़ है वो अलग है, ठीक है, है तो रोबोटिक आवाज़ ही, यानी कोई रोबोट ही बोल रहा है, लेकिन वो अलग तरह की है। अगर आप अपने YouTube वीडियोस में अलग-अलग किस्म की रोबोटिक आवाज़ का इस्तेमाल करते हैं तो वो इंटरेस्टिंग बना रहेगा, ठीक है दोस्तों। इसलिए मैं आपको एक नहीं पांच पांच text to speech mobile app दिखा रहा हूं, जिसमें से ये दूसरी है, तीन बाकी हैं, ठीक है। तो इस तरह से इस पर्टिकुलर मोबाइल ऐप का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं दोस्तों। अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि इस मोबाइल ऐप के ऊपर रोबोटिक आवाज को रिकॉर्ड कैसे करना है। सबसे ऊपर राइट में जहां तीन डॉट्स लगे हैं यहाँ क्लिक कर देंगे, जहां लिखा हुआ है सेव टू वेव फाइल, यहाँ क्लिक कर देंगे। अब देखिए यहाँ अलाउ अलाउ करते चले जाएंगे। तो दोस्तों अब ये सेव हो चुकी है। अब सबसे ऊपर जहां लिखा हुआ है स्पीड और पिच, ये आपने उसी तरह से कंट्रोल करनी है जैसे मैंने पहले वाली text to speech mobile app में आपको करके दिखाया था, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गई आपकी दूसरी text to speech mobile app. चलिए अब मैं आपको तीसरी text to speech mobile app दिखाता हूं। तो फ्रेंड्स ये है हमारी आज की तीसरी text to speech mobile app. इसका नाम है talk free text to voice read loud. अब देखेंगे इसके भी 5 मिलियन डाउनलोड्स हो चुके हैं, 100% फ्री है, हमने चेक कर लिया है, ठीक है। इस मोबाइल ऐप का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह से आपके मोबाइल फोन पर खुल जाएगी। इंस्टॉल कर लेंगे, ओपन कर लेंगे। अब देखेंगे यहाँ पर सबसे नीचे जहां प्लस का साइन है यहाँ क्लिक कर देंगे। अब देखिए सबसे ऊपर जहां पर हमें लिखा हुआ है स्टार्ट टाइपिंग हेयर, ठीक है, यानी कि अगर कोई व्यक्ति चाहे तो यहाँ टाइप करे और उसकी वॉइस नीचे से सुन ले, रोबोटिक वॉइस, और रिकॉर्ड कर ले। लेकिन हम तो यहाँ पर अपनी ई बुक कॉपी पेस्ट कर देंगे उसके पहले एक दो पेज, और उसकी जो रोबोटिक वॉइस है वो हम यहाँ रिकॉर्ड कर लेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ अपनी फिंगर थोड़ी देर दबा के रखूंगा और मैं यहाँ पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो ये हमने अपनी ई बुक के पहले एक दो पेज यहाँ पर पेस्ट कर दिए। अब मैं अपनी फिंगर वहां ले जाऊंगा जहां से हमने प्ले कर कर रोबोटिक आवाज सुननी है। मैं अपनी फिंगर वहां ले जाऊंगा और अब मैं प्ले कर दूंगा।
The art and business of affiliate marketing. What is affiliate marketing? Affiliate marketing is a type of marketing where an individual promotes another person's product or
मैं थोड़ी सी वॉल्यूम कम कर देता हूं। अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि ये यहाँ पर सेव कैसे होती है। सबसे ऊपर जहां तीन डॉट्स लगे हैं यहाँ क्लिक करूंगा, जहां लिखा हुआ है एक्सपोर्ट एज वेव फाइल, यहाँ क्लिक कर दूंगा, अलाउ पे क्लिक कर दूंगा और यहाँ पर कोई भी फाइल नाम डाल दूंगा। मैं, मैंने डाल दिया पी एल आर, ओके कर दिया। अब देखिए दिखा रहा है कि स्टोरेज में सेव हो चुकी है। अब मैं इसको ओके कर दूंगा। तो दोस्तों इस तरह से इस particular text to speech mobile app के ऊपर भी हम अपनी ई बुक या किसी भी आर्टिकल को एक ऑटोमेटेड रोबोटिक आवाज से रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं आपको आज की चौथी text to speech mobile app पर लेकर चलता हूं। तो दोस्तों ये है हमारी आज की चौथी text to speech mobile app. इसका नाम है नैरेटर्स वॉइस, ठीक है। 10 मिलियन डाउनलोड हो चुके हैं दोस्तों, यानी 1 करोड़ से ज्यादा। इस पर्टिकुलर मोबाइल ऐप में एक पेड ऑप्शन भी है, वो आपने नहीं लेना है दोस्तों, ठीक है। मैं आपको सिर्फ और सिर्फ 100% फ्री वाला ऑप्शन ही इस मोबाइल ऐप में बताने जा रहा हूं, ठीक है। तो इस मोबाइल ऐप का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है, आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से ये आपके सामने खुल जाएगी। उसके बाद इसे इंस्टॉल कर लेंगे, ओपन कर लेंगे। अब आप देखेंगे सबसे ऊपर लिखा है व्हाइट कैरेक्टर्स में type some text and press enter, ठीक है, यानी कि हमने जिस भी आर्टिकल या पेज को ऑटोमेटेड रोबोटिक आवाज में कन्वर्ट करना है या बदलना है वो हमने यहाँ पर या तो टाइप कर देना है या कॉपी पेस्ट कर देना है। तो हमने अपनी ई बुक के पहले कुछ पेजेस को यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दिया। अब देखिए यहाँ नीचे लिखा हुआ है press share button for share save options, ठीक है, तो ये प्ले वाला जो बटन है मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब देखिए सबसे ऊपर यहाँ ये क्रॉस का साइन आपको दिख रहा है, जहां आपको ये एक ब्लैक रंग का एरो दिख रहा है, इसको बंद कर देना है क्योंकि ये एक ट्यूटोरियल है। अब हम प्ले बटन पर क्लिक करेंगे।
The art and business of affiliate marketing.
हाँ, यस।
What is affiliate marketing? Affiliate marketing is a type of marketing where an individual promotes another person's product.
देखिए दोस्तों, ये ज़्यादातर जो टेक्स्ट टू स्पीच रोबोटिक आवाज़ें हैं ये फीमेल्स की हैं। फीमेल्स की आवाज़ें ज़्यादा पसंद की जाती हैं। ये जितनी भी आवाज़ें मैंने अभी तक आपको अलग-अलग मोबाइल ऐप्स पर सुनाई, हो सकता है आपको सुनने में एक जैसी लगती हो, लेकिन ये अलग-अलग हैं। आप जब खुद इनको इस्तेमाल करेंगे तो आप देखेंगे कि ये आवाज़ें अलग-अलग किस्म की हैं दोस्तों, ठीक है। प्ले बटन के बराबर में जो एक और बटन है, मैं यहाँ क्लिक करूंगा तो यहाँ पर जो रोबोटिक आवाज़ है उसको हम सेव कर पाएंगे। मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। सेव वाला जो बटन है यहाँ क्लिक कर देंगे तो ये देखिए एक विज्ञापन आ जाता है दोस्तों बीच-बीच में, इसको आपने क्लोज कर देना है। ये मोबाइल ऐप्स इसी तरह से कमाती हैं। अब देखिए यहाँ लिख देना है मैंने टाइप द फाइल नेम, तो मैंने यहाँ लिख दिया पी एल आर, उसके बाद सेव पर क्लिक कर दिया, उसके बाद ओके पर क्लिक कर दिया, ठीक है दोस्तों। तो इस मोबाइल ऐप पर इस तरह से आपने, अ, रिकॉर्डेड, अ, रोबोटिक आवाज़ को सेव करना है। तो दोस्तों अब मैं आपको पांचवीं text to speech mobile app के ऊपर लेकर चलता हूं। वो वाली मोबाइल ऐप भी इसी नरेटर्स वॉइस मोबाइल ऐप वाली कंपनी ने ही बनाई है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको वो दिखाता हूं। तो दोस्तों ये पांचवीं text to speech mobile app है, इसका नाम है ट्रांसलेटर वुमेन्स वॉइस, ठीक है। पांच मिलियन डाउनलोड्स हैं। इस मोबाइल ऐप का लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप जैसे ही अपने मोबाइल फोन पर क्लिक करेंगे तो ये इस तरह से खुल जाएगी। इसको इंस्टॉल कर लीजिए। अब इसको ओपन कर लेंगे। अब देखिए दोस्तों, जहां ऊपर लेट द मेम्स बिगिन लिखा है, यहां पर हम अपना मैटर टाइप कर देंगे या पेस्ट कर देंगे, क्योंकि हमें तो अपनी एक ई बुक को, अ, रोबोटिक आवाज में कन्वर्ट करना है, तो हम उसके पहले कुछ पेजेस यहां पर पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। अब मैं अपनी फिंगर को सबसे शुरू में ले जाऊंगा जहां से हमने रिकॉर्डिंग शुरू करनी है। अब आप देखेंगे दोस्तों यहां पर जो प्ले का बटन है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा।
The art and business of affiliate marketing. What is affiliate marketing? Affiliate marketing is a type of marketing where an individual promotes another person's product.
अब आप दोस्तों देखेंगे कि ये जो वॉइस थी, थी तो ये भी फीमेल वॉइस ही, लेकिन ये अलग थी, ठीक है। यानी जो रोबोटिक आवाज़ें हैं वो अलग-अलग हैं। तो फ्रेंड्स, इस पर्टिकुलर मोबाइल ऐप में जैसे ही आप कोई भी आर्टिकल या ई बुक को प्ले करेंगे इस प्ले बटन के द्वारा, वो ऑटोमेटिकली सेव भी होती चली जाएगी, ठीक है दोस्तों।
तो ये इस मोबाइल ऐप की खासियत है। दोस्तों, मैं थोड़ी देर पहले आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग का एक मोबाइल ऐप दिखाई चुका हूं, ए जेड रिकॉर्डर। उसी को इस्तेमाल करके आप इस मोबाइल ऐप में भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। अब दोस्तों हमने देख लिया और सीख लिया कि किस तरह से बहुत अलग-अलग साइटों पे जाके फ्री में ई बुक्स, आर्टिकल्स, कंटेंट डाउनलोड कर लेना है कॉपीराइट फ्री। इसके अलावा हमने पांच अलग-अलग text to speech mobile apps भी देख ली, सीख ली कि वहां पर हमने अपनी ई बुक्स, आर्टिकल्स वगैरह को एक बहुत ही बढ़िया practical और ह्यूमन जैसी रोबोटिक वॉइस या आवाज़ में कन्वर्ट कर लेना है, ठीक है। अब हम इन सब का इस्तेमाल करके जोड़कर एक बहुत ही बढ़िया YouTube वीडियो बनाएंगे, ठीक है। और वो भी हम बनाएंगे एक 100% फ्री वीडियो एडिटिंग ऐप से ही, ठीक है। तो अब मैं आपको उस ऐप पर लेकर चलता हूं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये वो वीडियो एडिटिंग ऐप है जो 100% फ्री है। इसका नाम है V N video editor maker, ठीक है। अब देखिए इसके 10 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड हो चुके हैं, यानी 1 करोड़ से ज़्यादा डाउनलोड हो चुके हैं, ठीक है। 4.6 की रेटिंग है और जेन्युइन है, ठीक है। अब इस 100% फ्री वीडियो एडिटिंग ऐप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप जैसे ही वहां क्लिक करेंगे ये इस तरह से आपके मोबाइल फोन पर खुल जाएगा, ठीक है। इसको हम इंस्टॉल कर लेते हैं। अब हम इसको ओपन कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर इसको अलाउ अलाउ करते चले जाएंगे। तो फ्रेंड्स इस वी एन एडिटिंग ऐप का ये होम पेज है, आप समझ लीजिए, ठीक है। और यहां से अब हम एडिटिंग शुरू करेंगे। तो सबसे पहले इस ऐप में हम वो वीडियो ऐड करेंगे जिसे हमने एडिट करना है, ठीक है। अब देखिए जहां प्लस का साइन लगा है मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब देखिए जहां ये न्यू प्रोजेक्ट लिखा है मैं यहां क्लिक कर दूंगा। तो फ्रेंड्स अभी कुछ मिनट्स पहले हमने ए जेड रिकॉर्डर के ऊपर अपने मोबाइल फोन में एक रिकॉर्डिंग की थी, ठीक है। हम उसको इस V N mobile editing app में डाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम अपने इस वीडियो का साइज YouTube के हिसाब से ठीक करेंगे। अभी ये जो साइज है ये YouTube का साइज नहीं है, ठीक है। अब वो साइज हम फिक्स कैसे करेंगे वो मैं आपको दिखाता हूं। देखिए सबसे ऊपर जहां ओरिजिनल लिखा है यहां क्लिक करेंगे। देखिए फ्रेंड्स जहां लिखा है ये सिक्सटीन is to nine, यहां पर ऊपर आप देखेंगे YouTube का एक आइकन भी बना हुआ है, ठीक है। ये हमने ले लेना है, ओके। तो यहां पर मैं क्लिक कर दूंगा। अब मैं बाहर कहीं क्लिक कर दूंगा तो आप ये देखेंगे कि अब हमारा जो स्क्रीन साइज है वो YouTube के साइज के हिसाब से हो चुका है, ठीक है। तो अब हम यहां पर एडिटिंग शुरू करेंगे। अब आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमने जो अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग की थी पहले वो यहाँ पर पूरी नहीं दिख रही है, वो यहाँ पे क्रॉप हो गई है, कट गई है अलग-अलग से। अब उसको हम ठीक करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हमें अपने वीडियो में जो एक बैकग्राउंड चाहिए वो सेलेक्ट करेंगे। ये सबसे नीचे जो एक बार है, ठीक है, इसको मैं मूव करूंगा और आगे ले जाऊंगा बिग, जहां ये बीजी लिखा है मैं यहां क्लिक कर दूंगा। तो देखिए यहां पर बहुत सारे बैकग्राउंड कलर्स हैं दोस्तों, हम यहां से कोई भी कलर ले सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैंने इसमें ये एक कलर बैकग्राउंड के लिए सिलेक्ट कर लिया। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारे फोन के स्क्रीन की रिकॉर्डिंग है इसको हम थोड़ा सा छोटा करेंगे अपनी दोनों फिंगर्स को इस्तेमाल करके। देखिए मैंने छोटा कर दिया और छोटा कर दिया और छोटा कर दिया, ठीक है। अब देखिए ये हमारा जो मोबाइल फ़ोन का स्क्रीन है वो काफ़ी ठीक ठाक दिख रहा है, आप देख सकते हैं। अब लग रहा है कि ये मोबाइल फ़ोन का स्क्रीन है, पहले नहीं लग रहा था दोस्तों, ठीक है। तो इस तरह से हमें पहले तो अपने जो मोबाइल फ़ोन की रिकॉर्डिंग है ए जेड रिकॉर्डर की, उसको एक मोबाइल फ़ोन जैसी रिकॉर्डिंग में यहाँ पर पहले तो लाना है। तो वो ये तरीका है दोस्तों। और उसके बाद सबसे नीचे राइट हैंड पे जहां पर ये राइट क्लिक का निशान है, मैं यहाँ क्लिक करूंगा तो ये सेव हो गया हमारा, ठीक है। अब दोस्तों आपको याद होगा मैंने जब ये ए जेड रिकॉर्डर इस्तेमाल किया था अपने मोबाइल फ़ोन पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने के लिए, तो मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी भी बता रहा था जो कि हमारी जो एक्चुअल रिकॉर्डिंग थी, जो हमारी ई बुक थी, उसमें जो एक ऑटोमेटेड रोबोटिक आवाज़ थी वो बोल रही थी। हमें बेसिकली तो वही आवाज़ और वही ई बुक की रिकॉर्डिंग चाहिए, उसके अलावा जो भी कुछ है वो हमें एडिट करके हटाना है, ठीक है। तो मैं आपको वो अब हटा के दिखाता हूं कि वो एडिट हम करते कैसे हैं, बहुत आसान है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो सबसे नीचे वीडियो हमारा चल रहा है उसके जो फ्रेम आपको दिख रहे हैं, इस पर मैं अपनी फिंगर रखकर इसको राइट से लेफ्ट की तरफ धकेलता हूं, ठीक है। अब आप देखिएगा धीरे धीरे करके मैं धकेल रहा हूं और मैं अब ये देखने की कोशिश कर रहा हूं कि हमारी एक्चुअल स्क्रीन रिकॉर्डिंग कहां से शुरू होती है। आप देखेंगे, देखिए यहां से शुरू होती है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने यहां पर सेलेक्ट कर लिया। जब आप अपनी फिंगर को इस फ्रेम वाली एक स्ट्रिप पर रखकर इधर उधर घुमाएंगे तो कई बार ये हटेगी भी, लेकिन आप घबराइएगा मत, दो चार पाँच दस बार प्रैक्टिस करेंगे तो आप कर लेंगे। मैंने भी जब फर्स्ट टाइम इस पर कोशिश की तो मुझे भी थोड़ी सी दिक्कत हुई थी, ठीक है। प्रैक्टिस करने से आप इसमें एक्सपर्ट हो जाते हैं दोस्तों, ठीक है। अब देखिए ये यहां से स्टार्ट है, या आप इस वीडियो को एक बार इसी ऐप में प्ले कर कर सुन सकते हैं और देख सकते हैं कि आप को कहां से कहां तक काटना है, ठीक है। काटना कैसे है वो तो मैं अभी आपको सिखाने जा ही रहा हूं। अब देखिए सबसे नीचे जो आपको टूल बार दिख रही है, यहां पर हम आएंगे और इसको लेफ्ट की तरफ मूव करेंगे और जहां लिखा हुआ है स्प्लिट, आप देख सकते हैं जहां ये एक एरो दिख रहा है आपको, जो मैंने आपको बनाकर दिखाया है स्प्लिट, जहां एक कैंची का निशान बना हुआ है, मैं यहां पर क्लिक करूंगा तो ये यहां से कट गया, यानी इससे राइट वाला पोर्शन हमें चाहिए, इससे लेफ्ट वाला पोर्शन हमारे काम का नहीं है दोस्तों, ठीक है। अब हम उस पोर्शन को डिलीट कैसे करेंगे, इस वीडियो में से हटाएंगे कैसे, वो मैं आपको अब दिखा देता हूं। तो फ्रेंड्स जो पोर्शन हमने हटाना है, ठीक है, उस पोर्शन के ऊपर मैं अपनी फिंगर एक बार रख दूंगा, ठीक है। मैं देखिए यहां पर अपनी फिंगर रखूंगा जहां पर ये आपको एरो का निशान अब बनता हुआ दिख रहा है। ये एरो का निशान मैं आपको बनाकर दिखा रहा हूं, ये ऐप में नहीं दिखेगा दोस्तों, ठीक है। अब आप देखेंगे दोस्तों ये उतना पोर्शन सेलेक्ट हो गया ऑटोमेटिकली। अब मैं इस पोर्शन के ऊपर एक बार अपनी फिंगर ले जाकर धीरे से टैप करूंगा और देखिए जहां पर डिलीट का बटन है मैं वहां पर डिलीट कर दूंगा। तो देखिए वो हट गया। अब आप देख सकते हैं दोस्तों कि वो जो अननेसेसरी पोर्शन था वो कट गया। तो इसको हम कहते हैं स्प्लिट या कट करना वीडियो को, वीडियो के उस हिस्से को जिसकी हमें आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों कि ये जो वीडियो अब हमें दिख रही है इसके अंदर बहुत सारे ऐसे पोर्शंस हैं, ऊपर है देखिए जहां पर ये एरो का निशान है ब्लैक रंग का जो मैं आपको बना के दिखा रहा हूं, और नीचे हैं, ठीक है। तो ये वाले जो पोर्शंस हैं ये कटने चाहिए, ये बुरे लगते हैं, ये हमारे YouTube वीडियो का हिस्सा नहीं बन सकते हैं, ठीक है, ये बुरा लगेगा, ओके। अब ये हमें काटना है यहाँ से, वो कैसे वो मैं आपको दिखाता हूं। अब देखिए सबसे नीचे जो एक हमारी टूल बार है इसको मैं राइट हैंड पे लेके जाऊंगा। तो देखिए जहां बीजी का एक साइन बना हुआ है मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब देखिए मैं अपनी दो फिंगर्स इस वीडियो के ऊपर रखकर इसे जूम करता हूं। देखिए आपके सामने दिखाता हूं मैं आपको रख के, ये देखिए मैं जूम कर रहा हूं, ठीक है। मैं कम भी कर सकता हूं, जूम भी कर सकता हूं। ये तो आपको आता होगा मोबाइल फोन पे कैसे करते हैं, दो फिंगर्स को ले जाते हैं और अपने से दूर लेकर जाएंगे फिंगर्स को एक दूसरे से, तो ये जूम हो जाता है दोस्तों, ठीक है। तो ये देखिए ये अब जूम हो रहा है। इसको थोड़ा सा आपको एडजस्ट करना होगा कि जिसमें हमारा वो मैटर आ जाए जो हमें एक्चुअली चाहिए और जिस मैटर की हमें आवश्यकता नहीं है जिस हिस्से की, वो हम यहाँ से हटा लें या वो हमें दिखाई ना दे। अब देखिए मैंने इसको एडजस्ट कर लिया। अब जो ये राइट का क्लिक का बटन है मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा तो देखिए ये सेव हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स इसको हम प्ले करके देखते हैं।
Art and business of affiliate marketing. What is affiliate marketing?
अब आप देखेंगे दोस्तों कि इसके अंदर मेरी आवाज भी आपको सुन रही है बैकग्राउंड में, क्योंकि जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा था मैं कुछ बोल रहा था, ठीक है, तो वो भी इस ए जेड रिकॉर्डर ने रिकॉर्ड कर लिया, ठीक है।
Affiliate marketing is a type of marketing where an individual promotes another person's product or service and makes a commission from each sale. The affiliate marketer has no responsibilities for the product quality, delivery or maintenance of the product, other than the moral responsibility to their customer.
तो अब हमें ये जो वॉइस है पीछे की वो हटानी है, ठीक है, वो सारी हटानी है और उसकी जगह हमें एक्चुअल जो हमने रिकॉर्ड की है एक रोबोटिक आवाज, ठीक है, आपको याद होगा हमने रोबोटिक आवाज को रिकॉर्ड किया था, ठीक है, वो अब हम यहां पर डालेंगे इस वी एन वीडियो एडिटर के जरिए, ठीक है, और एक बढ़िया सा प्रोफेशनल लुकिंग YouTube वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो अब हम वो वॉइस वाली फाइल इस वीडियो रिकॉर्डर में लेकर आएंगे और इस वीडियो के साथ अटैच करेंगे। और जो अभी फिलहाल इस वीडियो के अंदर आपको जो वॉइस सुन रही है वो पहले हम हटाएंगे। अब मैं इसको यहां से स्टॉप कर देता हूं और हम दोबारा से इस वीडियो की स्टार्टिंग में आ जाएंगे और जो नीचे टूल बार है उसमें जाकर हम एक वॉल्यूम वाला जो बटन है इसको सेलेक्ट कर लेंगे। इस पे मैं क्लिक कर देता हूं। अब देखिए दोस्तों सबसे ऊपर दिख रहा है वॉल्यूम, ठीक है। अब ये 100% है, अगर मैं इसको जीरो कर दूं तो ये जो वीडियो चल रहा है आपके सामने, इस वीडियो में जो पीछे की बैकग्राउंड वॉइस हमें आ रही थी वो पूरी की पूरी जीरो हो जाती है, ठीक है दोस्तों। तो ये तरीका है पीछे की वॉइस को बिल्कुल खत्म करने का। और यहाँ पर आपको नीचे जो राइट एक क्लिक का बटन दिख रहा है, मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा तो ये पूरी वॉइस रिमूव हो गई। अब इसकी जो ओरिजिनल हमने ऑडियो रिकॉर्डिंग की थी, उसकी जो फाइल बनाई थी, वो अब हम इस वीडियो एडिटर में लेकर आएंगे। अब देखेंगे सबसे ऊपर ये जो म्यूजिक का साइन आपको दिख रहा है, इसमें जहां पे प्लस का साइन है मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा, जहां म्यूजिक लिखा है मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा और वो जो रोबोटिक वॉइस हमने रिकॉर्ड की थी अब मैं यहाँ पर ले आऊंगा। देखिए जहां ये लिखा हुआ है आर्ट एंड बिजनेस, यही थी, इसको मैं चूज कर लूंगा। अब आप देखेंगे दोस्तों वी एन वीडियो एडिटर के सॉफ्टवेयर ने हमारी इस 40-50 मिनट की वॉइस रिकॉर्डिंग में से सिर्फ उतना ही हिस्सा निकाल लिया है ऑटोमेटिकली जितना लंबा हमारा ये वीडियो है, और वो है करीब 5 मिनट 26 सेकंड का। ठीक है दोस्तों, तो हम चाहें तो इसको कम ज्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो एडिटर ने, जिसका नाम वी एन वीडियो एडिटर है, इसने ऑटोमेटिकली वो काम कर दिया है। ठीक है, और उसके बाद सबसे नीचे जहां पे राइट क्लिक का बटन है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब मैं इसकी वॉल्यूम बढ़ा देता हूं और आपको प्ले करके दिखाता हूं।
The art and business of affiliate marketing. What is affiliate marketing? Affiliate marketing is a type of marketing where an individual promotes another person's product or service.
देख लिया आपने दोस्तों, ये जो क्वालिटी अब वॉइस की आई है ये हमने रिकॉर्ड की थी अलग से। ठीक है, तो इस तरह से V N video editor mobile app के जरिए जो 100% फ्री है, हमने ए जेड रिकॉर्डर से की गई मोबाइल फोन स्क्रीन रिकॉर्डिंग को इस वीडियो एडिटिंग मोबाइल ऐप में डाल लिया, और उसके बाद जो हमने एक वॉइस रिकॉर्डिंग की थी अलग से वो भी हमने इसमें डाल ली और उन दोनों को कंबाइन कर दिया। ठीक है, और इस तरह से आप अपनी एक बढ़िया सी जानकारी देने वाली, लोगों को कोई इंफॉर्मेशन देने वाली YouTube वीडियो बना सकते हैं बिना अपनी तरफ से कोई टॉपिक या रिसर्च किए। ठीक है, आपको 100% फ्री में ई बुक्स मिल जाती हैं, आर्टिकल्स मिल जाते हैं जिन्हें आप फ्री में कॉपीराइट फ्री डाउनलोड कर लेते हैं। उसके बाद आप उन्हें टेक्स्ट टू स्पीच के अलग-अलग टूल्स मोबाइल ऐप्स के जरिए स्पीच में कन्वर्ट कर लेते हैं और उसके बाद इस वीडियो एडिटर के ऊपर आकर उन्हें जोड़ देते हैं। थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, हो सकता है पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा वीडियो आपका उतना अच्छा ना बने, लेकिन पांचवा, छठा अच्छा बनने लग जाएगा। अब दोस्तों इस वीडियो को हम यहां से सेव कर लेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा कि आप इसको एक YouTube चैनल पर कैसे डाल सकते हैं। आपका पहले से YouTube चैनल है, बहुत अच्छी बात है, आप वहां पे डाल लीजिए, और अगर नहीं है तो मैं आपको वो भी दिखा दूंगा कि कैसे 30 सेकंड में एक YouTube चैनल भी बनता है। तो पहले हम इसको सेव करेंगे। सबसे ऊपर राइट हैंड में जहां एक्सपोर्ट लिखा हुआ मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब आप देखेंगे दोस्तों इसका जो रेजोल्यूशन है वो 1080p है, यानी कि ये एच डी क्वालिटी में ऑलरेडी है। ठीक है, इसे कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है। सीधे नीचे जहां एक क्लिक का साइन है, राइट क्लिक का, यहां क्लिक कर देंगे। अब आप नीचे देख सकते हैं दोस्तों कि ये जो वीडियो है ये हमारे मोबाइल फोन में एक्सपोर्ट हो रहा है, ये हमारे गैलरी या फोटोज के अंदर सेव हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एक ये विंडो आ रही है जिसके अंदर ये हमसे पूछ रहा है कि आपको ये ऐप कैसी लगी। इसके ऊपर अभी क्लिक ना करें, नहीं तो ये हमें वहां पर ले जाएगा जहां से रेटिंग वेटिंग वगैरह अपनी लेगा। अब हम बाहर क्लिक कर देंगे कहीं, ठीक है। अब सेव टू एल्बम कर देंगे, इसको ओके कर देंगे। अब मैं आपको दिखाता हूं कि ये आपके मोबाइल फोन में ये वीडियो कहां सेव हुई होगी। अब देखिए मैं अपने मोबाइल फोन की फोटोज सेक्शन में आ गया हूं। अब देखिए ये वो वीडियो है जो अभी हमने एडिट करके निकाली है। उसके बराबर में वो वीडियो है जिसको हमने एडिट किया है, वो 5 मिनट 42 सेकंड की थी, ये हमने छोटी कर दी है, 5 मिनट 26 सेकंड की है। ठीक है, तो अब मैं ये आपको खोल के दिखाता हूं।
The art and business of affiliate marketing.
What is affiliate marketing? Affiliate marketing is a type of marketing where an individual promotes another person's product or service and makes a commission from each sale. The affiliate marketer has no responsibilities for the product quality, delivery or maintenance of product, other than the moral responsibility to their customers of promoting products of high value to the
तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने अपनी एक सुंदर सी बढ़िया इंफॉर्मेटिव YouTube वीडियो बना ली, ठीक है। वर्ल्ड क्लास कंटेंट है, 100% कॉपीराइट फ्री है, आपको किसी चिंता की आवश्यकता नहीं है। उसको हमने बहुत बढ़िया रोबोटिक आवाज से बुलवा लिया, यानी कि हमें बोलना भी नहीं पड़ा, और उस वर्ल्ड क्लास कंटेंट को और रोबोटिक आवाज को मिलाकर हमने एक 100% फ्री वीडियो एडिटिंग ऐप से एक बहुत ही बढ़िया इंफॉर्मेटिव YouTube वीडियो बना ली। इस तरह की सैकड़ों वीडियोस बनाकर आप अपने YouTube चैनल पर दोस्तों डाल सकते हैं।
the
तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको ये वीडियो YouTube पर डालते कैसे हैं ये भी दिखा देता हूं। आपका जिनका अपना एक YouTube चैनल बाई चांस पहले से है आप तो जानते ही होंगे, लेकिन जिन्हें नहीं पता है मैं 2 मिनट में वो भी दिखा देता हूं। YouTube चैनल बनाने में 30 सेकंड लगते हैं दोस्तों, ठीक है। तो अभी मैं बनाकर ये वीडियो YouTube चैनल पर डालकर भी दिखा देता हूं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए YouTube का आइकन है, ये मैंने खोल लिया एक बार, इसे मैंने बंद कर दिया। अब हमने यहाँ पर अपना YouTube का एक नया चैनल कैसे बनाना दिखा देता हूं। अब आप देखेंगे ये, अ, राइट हैंड पे सबसे जहां पर आपको ये ब्लैक एरो का निशान दिख रहा है, मैं यहाँ क्लिक करूंगा। देखिए जहां पर लिखा है सबसे ऊपर योर चैनल, मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब देखिए यहाँ पर आप अपने चैनल का नाम रख लीजिए, ठीक है। जैसे मैंने रख लिया Sanjeev Kumar, ठीक है। आप कुछ भी नाम रख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। क्रिएट चैनल पर क्लिक कर दिया, ठीक है। तो देखिए ये इस तरह से खुल के आ जाएगा। उसके बाद देखिए जहां पर ये क्रिएट का बटन है, मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। देखिए सबसे ऊपर लिखा है अपलोड वीडियो, मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब देखिए ये हमारी वीडियो है 5 मिनट 26 सेकंड की, ये मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर ली, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया। अब देखिए यहाँ पर मुझे कोई टाइटल डाल देना है, डिस्क्रिप्शन लिख देना है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो टाइटल आपको दिख रहा है, यहाँ पर आप कोई भी टाइटल डाल सकते हैं, ठीक है। जब आप किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक या कैटेगरी के ऊपर YouTube का वीडियो बनाकर डालेंगे तो टाइटल आप उस कैटेगरी के हिसाब से लिखें। जैसे मैं यहां लिख देता हूं how to be successful in affiliate marketing, ठीक है दोस्तों। ये आप 100 कैरेक्टर्स का लिख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन आप जितना चाहें उतना लंबा लिख सकते हैं, 4-5 हजार कैरेक्टर्स का आप डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। और उसके बाद यहां पर ऊपर जो नेक्स्ट का बटन है यहां क्लिक कर दीजिए और जहां अपलोड लिखा है यहां पर क्लिक कर दीजिए। अब देखिए ये अपलोड हो रहा है। आपकी जितनी भी इंटरनेट की स्पीड है उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। उसके बाद ये प्रोसेसिंग होती है। अब हम इस वीडियो को प्ले करके देख लेते हैं।
The art and business of affiliate marketing. What is affiliate marketing? Affiliate marketing is a type of marketing where an individual promotes another person's product or service and makes a commission from each sale. The affiliate marketer has no responsibilities for the customers of promoting products of high. Why participate in affiliate marketing part-time or full-time while building a jet?
तो फ्रेंड्स ये हमने एक सक्सेसफुली बहुत बढ़िया इंटेलिजेंट इंफॉर्मेटिव कंटेंट के साथ एक वीडियो बनाई और YouTube पर अपलोड कर दी। देखिए दोस्तों, मैंने जैसा आपको पहले भी बताया था, अगर वीडियो इंफॉर्मेटिव है, उसमें कोई जानकारी दी गई है, तो 100 में से अगर दो लोगों को भी पसंद आती है तो इस पूरी दुनिया में कई अरब लोग हैं और उसमें से कई सौ करोड़ लोगों के पास अपना मोबाइल फोन है जो YouTube देखते ही हैं। ठीक है दोस्तों, आजकल हर मोबाइल फोन में, चाहे वो सस्ता हो या महंगा हो, YouTube पहले से ही लोड होकर आता है और लोग अपने घंटों YouTube पर ही बिताते हैं। ठीक है, अगर आपका एक चैनल है YouTube के ऊपर जिसमें आपने बहुत बढ़िया इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाकर डाल रखी हैं, जिनमें टेक्स्ट ऊपर से नीचे की तरफ चलता है और साथ में एक बढ़िया वॉइस भी आती है, तो बहुत सारे लोग इसे देखना और सुनना पसंद करेंगे। दोस्तों देखिए दोस्तों, अगर आपने मेरा ये वीडियो बिना स्किप किए पूरा देखा है तो आप अपना एक नया YouTube चैनल जरूर बना ही लेंगे और ऐसा चैनल जिसे पूरी दुनिया में देखा जाएगा, क्योंकि आपने अपने इस चैनल में अंग्रेजी भाषा में बोलते हुए वीडियोस डाले हैं। बढ़िया बढ़िया जानकारियों से भरपूर अंग्रेजी भाषा में बोलने वाले वीडियोस बनाना आप सीख चुके हैं। आप अपना ज्यादातर समय अपनी पढ़ाई या जॉब या बिजनेस में ही लगाइए, लेकिन जब भी आप फ्री होते हैं, खाली होते हैं, तो आप एक नया वीडियो बनाकर अपने नए YouTube चैनल पर डाल दीजिए। इसके अलावा मैं जल्दी ही आपके लिए एक और वीडियो लेकर आऊंगा जो ऐसा ही है जैसे आज वाला था, बट उस नए वीडियो में मैं आपको यह जानकारी दूंगा कि आप भारतीय भाषाओं में जैसे हिंदी, बांग्ला, उर्दू, गुजराती, मराठी वगैरह में भी बोलते हुए रोबोटिक वॉइस वाले बहुत बढ़िया जानकारियों से भरे भरे वीडियोस कैसे बना सकते हैं और YouTube चैनल पर डाल सकते हैं। उन वीडियोस में भी आपको अपनी आवाज में बोलना नहीं पड़ेगा। हालांकि मैं ये आपको सजेस्ट करूंगा, ये मेरी राय है आपको, कि अगर आप अपनी खुद की आवाज डाल सकें तो उससे अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता। आप फ्री में कॉपीराइट फ्री आर्टिकल्स और सामग्री या कंटेंट मेरी बताई हुई इन पांच वेबसाइटों से निकाल लीजिए और अगर हो सके तो अपनी भाषा में उनको पढ़ दीजिए, तो ये एक तरह का वैल्यू एडिशन हो जाएगा। तो ये तो थी बात फ्रेंड्स जहां तक एक पार्ट टाइम कमाई की बात है। इसके अलावा अगर आप एक फुल टाइम जॉब ढूंढ रहे हैं, अभी तक मिल नहीं पाई है किसी भी कारण से, तो मैंने फुल टाइम जॉब जल्दी से जल्दी कैसे पा जाएं इसके बारे में भी वीडियोस बनाकर YouTube पर डाल रखे हैं। मैं उन वीडियोस के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा, आप जाकर उन्हें भी देख लीजिए। उनमें मैंने बड़ी यूनिक ट्रिक्स के बारे में बताया है। हो सकता है आपकी फुल टाइम मन मुताबिक जॉब उन ट्रिक्स को फॉलो करके लग जाए। तो ये थी video friends, thank you very much.